चलिए स्टार्ट करते हैं इलस्ट्रेशन 33। आप देख सकते हो तीन बैलेंस शीट दिया हुआ है, P limited, S limited and S S limited का तीन बैलेंस शीट दिया हुआ है, है ना। फिर नीचे इंफॉर्मेशन क्या दिया हुआ है, P limited holds 80% shares in S limited and S limited holds 75% shares in S S limited. The holdings were acquired on 30 September 2001। यहाँ पर आप देखो एस एस लिमिटेड की जो कंपनी है इसमें एस लिमिटेड का होल्डिंग है 75% का, यानी 25% बाहर वालों का, जिसे हम नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट होल्डर कहते हैं, और साथ ही साथ एस लिमिटेड में पी लिमिटेड का होल्डिंग है 80% का। तो ओवरऑल यहाँ पर हम जो कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाएंगे ये किसका बनाएंगे, हम पी लिमिटेड का बनाएंगे। तो पी लिमिटेड करेगा क्या, पी लिमिटेड ये देखेगा कि मेरा जो स्टेक है वो सारा स्टेक को मैं एक साथ में रखूंगा और बाकी जो separately non controlling interest holder का स्टेक है वो मैं अलग से दिखा दूंगा। यानी यहाँ पर हमें overall consolidated balance sheet, that is combined balance sheet हमें बनाना है। आप टेंशन नहीं लो, हम अच्छी तरीके से समझेंगे इस क्वेश्चन को। और साथ ही साथ मैं बता दूं हमें ज़्यादा कोई एडजस्टमेंट करना ही नहीं पड़ेगा। हम इस पर स्ट्रेस देंगे, हम शेयर होल्डर्स शेयर कैपिटल पे स्ट्रेस देंगे और हम other equity reserve retain earning पे स्ट्रेस देंगे। बस ये तीन चीज़ों में आप जब स्ट्रेस दोगे ना आपका क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। आई गारंटी आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। आपको बस ये तीन चीज़ों का ध्यान रखना है एंड हम इसको करेंगे अच्छी तरीके से। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम ये चेक कर लेते हैं कि पी लिमिटेड का होल्डिंग क्या है एंड अदर देन पी यानी बाहर वालों का क्या होल्डिंग है, उसके अकॉर्डिंगली हम क्या करेंगे, बंटवारा कर देंगे, जो भी प्रॉफिट एंड लॉस है उसका हम बंटवारा करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। इलस्ट्रेशन 33, यहाँ पर सबसे मैं पहले लेता हूँ S S limited company. S S limited company की बात करते हैं सबसे पहले हम। तो डेट मीन्स एस एस लिमिटेड में आपको ये देखना है कि कौन कितना होल्ड कर रहा है। आप देख सकते हो एस एस लिमिटेड के अंदर 75% होल्डिंग है किसका, एस लिमिटेड का। एस लिमिटेड होल्ड करता है 75%, यानी हम ये कह सकते हैं एस लिमिटेड जो है वो 75% होल्ड करते हैं, करेक्ट। एंड इसके अलावा बाहर वाले हो गए कौन, नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट वाले, कितने होल्ड करेंगे, 25% होल्ड करेंगे। साथ ही साथ हमें ये भी बता दिया गया कि पी, पी लिमिटेड जो है ना वो 80% होल्ड करता है एस में, यानी एस का जो भी खाता, जो भी पैसा कुछ भी होगा ना उन सब पे पी लिमिटेड का 80% का होल्डिंग रहेगा। इसीलिए अब हम क्या करेंगे, ये जो एस लिमिटेड है इस पे पी लिमिटेड का होल्डिंग कितना है, 80% है, और एनसीआई का होल्डिंग कितना होगा, 20% होगा। यानी जो 75% हिस्सा इसे मिलने वाला है एसएस, हम इसे 100% बोल सकते हैं। एसएस में से एस को 75% हिस्सा मिलेगा और उस 75% हिस्से में पी का 80% का हिस्सा है, यानी हम ये कह सकते हैं 80% हिस्सा है ऑफ 75%, है ना। और इधर भी एनसीआई का 20% हिस्सा है ऑफ 75%, करेक्ट। तो यहाँ पर ये कितना आएगा, 75% का 80% कितना होता है, 60% होता है, और इधर कितना होगा, 15%, करेक्ट। तो यहाँ पर आपको ये समझ में आया कि एस एस लिमिटेड के अंदर एस लिमिटेड का होल्डिंग है 75%, एनसीआई का होल्डिंग है 25%, फिर एस लिमिटेड के अंदर पी लिमिटेड का होल्डिंग है 80% एंड एनसीआई का होल्डिंग है 20%। तो यहाँ पर आपको ये समझना, ये एनसीआई किसके हैं, एनसीआई ऑफ एस एस हम कह सकते हैं, एस एस लिमिटेड के एनसीआई है ये 25%, और ये एनसीआई किसके हैं, ये एनसीआई है ऑफ एस लिमिटेड, क्योंकि एस एस के अंदर 25% बाहर वाले होल्ड करते हैं और एस के अंदर 20% बाहर वाले होल्ड करते हैं, तो ये एनसीआई ऑफ एस लिमिटेड है। तो यहाँ पर हमें ये पता चला, क्योंकि हम यहाँ पर parent company that is P limited का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हैं और पी लिमिटेड का होल्डिंग कितना है, 60% ही तो है, यानी बाकी सब तो कौन है, बाहर वाले हैं। ये भी किसका ही एनसीआई हो, एस का हो एनसीआई या फिर एसएस का एनसीआई हो, है तो बाहर वाले ना, इसलिए ये 15% एनसीआई बाहर वालों का है, ये 25% एनसीआई बाहर वालों का है, यानी टोटल एनसीआई कितना हो जाएगा, टोटल एनसीआई 25 और 15 यानी 40% हो जाएगा, और इधर पी का 60% है। अब हम कह सकते हैं पेरेंट कंपनी का companies holding in SS limited, क्योंकि हम एसएस लिमिटेड का ही बात कर रहे हैं, है ना, इक्वल 60% है, और हम बोलेंगे NCI holding in SS limited कितना हो गया, 40% हो गया। ये हमने रेशियोज निकाला, रेशियो ऑफ होल्डिंग निकाला हमने, बात खत्म यहाँ तक। एसएस लिमिटेड का हमने होल्डिंग पता कर लिया कि ओवरऑल क्या पेरेंट का है क्या एनसीआई का। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे एस लिमिटेड का। एस लिमिटेड का जो होल्डिंग है, ऑब्वियसली एस लिमिटेड को हम 100% पकड़ते हैं, जो भी एस लिमिटेड का कमाई होगा इस पे क्या होने वाला है, आप देख सकते हो 80% पी होल्ड करते हैं, तो पी लिमिटेड का हम कह सकते हैं 80% है और एनसीआई का कितना है, 20% है, यानी ओवरऑल ये 80% ही होगा और ये 20% होगा, फर्दर कोई बंटवारा नहीं होना क्योंकि पी में और कोई होल्ड करता नहीं है। तो डेट मीन्स हमें यहाँ पर ये पता चल गया parent companies holding in S limited कितना 80%, NCI holding in S limited कितना 20% है ना। डेट मीन्स हमने दोनों कंपनी के अंदर पेरेंट का क्या होल्डिंग है और एनसीआई का क्या होल्डिंग है ये हमने पता कर लिया। आगे आपको पता चलेगा हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, आराम से धीरे धीरे समझेंगे। तो आगे हम बढ़ सकते हैं, अभी हमने प्रोपोर्शनेट होल्डिंग हमने पता कर लिया, अब आगे हम बढ़ सकते हैं। आगे हम ये देखेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हो एक्विजिशन क्या हुआ है, थर्टी सितंबर को एक्विजिशन हुआ है। अब आपने कहीं तो सुना ही होगा pre acquisition and post acquisition के बारे में। मैं पहले आपको समझा देता हूं कि pre acquisition post acquisition profit होता क्या है।
profit, post acquisition profit होता है क्या, और इन सब के बीच में क्या रहता है पता है आपको? एक्विजिशन डेट। क्योंकि एक्विजिशन जिस दिन आप पेरेंट कंपनी एक्वायर करेगा, शेयर्स एक्वायर करेगा, that is majority of shares acquire करेगा, उससे पहले का पीरियड ही तो प्री एक्विजिशन हुआ, क्योंकि ये एक्विजिशन से पहले का पीरियड है और ये एक्विजिशन के बाद का पीरियड है। आपको ये समझना है प्री एक्विजिशन पीरियड में जो पेरेंट कंपनी होता है उसका कोई मेहनत नहीं रहता, यानी parent company pre acquisition period में उसका कोई रोल नहीं रहता, क्योंकि तब तक तो वो एग्जिस्ट ही नहीं करता। वो एग्जिस्ट कब करता है? पोस्ट एक्विजिशन पीरियड में। यानी ये प्री एक्विजिशन पीरियड को एक्वायर करने के लिए, यहाँ का स्टेक को ये जब एक्वायर करता है ना, इसके लिए क्या करता है पता है? ये पेमेंट्स करते हैं, दैट इज ये कंसीडरेशन देता है इसको एक्वायर करने के लिए। ऑब्वियसली एक्विजिशन डेट पे कंसीडरेशन दिया जाता है, है ना। एक्विजिशन डेट पे कंसीडरेशन क्यों दिया जाता है? ताकि प्री एक्विजिशन पीरियड तक का टिल डेट ऑफ एक्विजिशन जितना कमाया हुआ धन है उसमें आपको स्टेक मिलने वाला 60% का, तो उसके लिए वो पैसा देता है। यानी यहाँ पर ये जो इन्वेस्टमेंट करता है वो इसी पीरियड के लिए इन्वेस्टमेंट करता है। और ये पीरियड का आप क्या करोगे, ये पीरियड में तो खून पसीना बहाता है, मेहनत करता है वो, इसके बाद उसका खून पसीना के कमाई से पैसा आता है। मैं एकदम सिंपल से एग्जांपल ले रहा हूँ। सपोज फॉर एग्जांपल मैंने क्या किया, टाटा मोटर्स की कंपनी में, मेरी कंपनी है जिसने टाटा मोटर्स की कंपनी में 60% स्टेक खरीदा। मान लेते हैं फॉर एग्जांपल मैंने खरीदा 1 जुलाई 2020 को। क्या 1 जुलाई 2020 से पहले मेरा कोई स्टेक था? नहीं था। अब अगर 1 जुलाई 2020 को मैं स्टेक खरीदता हूं 60%, यानी 1 जुलाई 2020 डेट तक मैं ये देखूंगा कि कंपनी का क्या फाइनेंशियल पोजीशन है, कंपनी के कितने शेयर कैपिटल है, कंपनी के कितने रिजर्व एंड सरप्लस है, यानी ओवरऑल कंपनी का net total share holder fund देखूंगा मैं, और उसका 60% अगर मुझे खरीदना है तो वो 60% के लिए मैं कंसीडरेशन पे करूंगा, है ना, वो कंसीडरेशन में पे करूंगा। मे भी ऐसा हो सकता है कि जो स्टेक है, जो नेट एसेट्स है, उसका कंसीडरेशन मैं कम भी दे सकता हूं या ज्यादा भी दे सकता हूं। फॉर एग्जांपल ओवरऑल 10 करोड़ का नेट एसेट्स है कंपनी का, टाटा मोटर्स का, मैंने 60% खरीदना है, यानी 10 करोड़ का 60% यानी 6 करोड़ का हक मेरा हो जाएगा। अब ये 6 करोड़ के लिए मैं क्या दे सकता हूँ? माइट भी मैं 7 करोड़ रुपया दे रहा हूँ, माइट भी मैं 5 करोड़ रुपया दे रहा हूँ, ऐसा हो सकता है। मान लो मैंने 7 करोड़ रुपीस दिया, क्या मैंने 1 करोड़ रुपीस ज्यादा दिया? क्योंकि 6 करोड़ का नेट एसेट्स था और मैंने दिया 7 करोड़, यानी 1 करोड़ रुपीस मैंने एक्स्ट्रा दिया। ये 1 करोड़ रुपीस मैं एक्स्ट्रा इसलिए दे रहा हूं ताकि मैं फ्यूचर में इस कंपनी के थ्रू अच्छा खासा अर्न कर पाऊंगा। इसलिए हम इस 1 करोड़ को एक्सपेंस नहीं मानते, हम इसे क्या मानते हैं? गुडविल मानते हैं। और उसके बाद फ्यूचर में 1 जुलाई 2020 के बाद फ्यूचर में जो पोस्ट एक्विजिशन पीरियड है, उस पीरियड में जो भी कमाई होगा उसमें मेरा खून पसीना होगा, मेरा रोल होगा, क्योंकि मैनेजमेंट मेरे कंट्रोल में, मेरे पास 60% का पावर है, वहां पर मेरा रोल है। तो उसके बाद फर्दर 1 जुलाई 2020 के बाद फर्दर जो भी प्रॉफिट्स होगा, जो भी कमाई होगा, उस पर मेरा खून पसीना होगा एंड जो भी मेरे हिस्सा का कमाई मुझे मिलेगा उसे मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाऊंगा, उसे मुझे गुडविल में नहीं दिखाना। लेकिन till the date of acquisition जो भी आपने एक्स्ट्रा पैसा दिया है वो आप गुडविल में दिखाओगे, या जो भी एक्स्ट्रा आपका प्रॉफिट हुआ है वो आपका प्रॉफिट खून पसीना का नहीं है, आप उसे कैपिटल रिजर्व में दिखाओगे, क्योंकि ये कैपिटल प्रॉफिट, आपने कैपिटल इन्वेस्टमेंट किया, आपने कुछ खरीदा जिसके बदले में आपका प्रॉफिट हुआ, ये कैपिटल प्रॉफिट है, इसलिए हम इसे सीआर में डालते हैं, कैपिटल रिजर्व में डालते हैं इसे। इसका नाम भी है गेन ऑन बार्गेन परचेज, जो आपने ind as 103 में भी नाम सुना होगा। इसलिए ये ध्यान में रखना है till the date of acquisition जो भी प्रॉफिट या लॉस होता है वो गुडविल एंड कैपिटल रिजर्व से एडजस्ट होता है। अगर लॉस हुआ तो गुडविल में जाएगा, अगर प्रॉफिट हुआ तो कैपिटल रिजर्व में जाएगा। लेकिन आफ्टर एक्विजिशन पीरियड जो भी प्रॉफिट होगा वो रिटेन अर्निंग में जाता है, वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाता है, ये आपको समझना है। इसीलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम pre acquisition period and post acquisition period का प्रॉफिट्स पता करते हैं कि क्या है, ताकि हम जो प्री एक्विजिशन प्रॉफिट्स में जो भी लॉस या प्रॉफिट हो रहा है उसको हम गुडविल एंड कैपिटलिज्म में दिखा सकें एंड पोस्ट वाले को हम retain earnings that is profit and loss account में दिखाएंगे। आई होप आपको इतना तक समझ में आया। आगे अब हम क्या करेंगे, हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या प्री एक्विजिशन प्रॉफिट है एंड क्या पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट है। ये समझाने से पहले मैं आपको समझा देता हूं, exam में कोई भी बैलेंस शीट आ जाए, कोई भी बैलेंस शीट आ जाए, आपको ये ध्यान में रखना है कि पी लिमिटेड का अपना बैलेंस शीट तो एज इट इज बनेगा, इसका balance sheet as it is बनेगा, क्योंकि पी लिमिटेड किसी का खुद अपना कौन सा बना रहा है, इसका अपना balance sheet as it is बनेगा, यानी इसके सारे फिगर्स एज इट इज आएंगे, अनलेस कोई रिवैल्यूएशन वगैरह कुछ हो बात अलग है, ये सारे के सारे वैल्यू एज इट इज आएंगे। अब प्रॉब्लम क्या है एस लिमिटेड में और एस लिमिटेड में प्रॉब्लम है। हम S limited and S S limited में क्या करेंगे, हमने ind as 103 में आपने पढ़ा होगा या फिर आप पढ़ना, जब हम एक्वायर करते हैं एक्विजिशन डेट में किसी भी कंपनी को तो उसके सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को हम फेयर वैल्यू में मेजर करते हैं, ना कि कैरिंग अमाउंट पे। हम किस में मेजर करेंगे, फेयर वैल्यू। जो मैंने बेसिक क्वेश्चंस भी आपको कराया था वो वीडियो आपने चेक कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो प्लीज करना वहां पर। आप जो फेयर वैल्यूज है वो फेयर वैल्यूज पे ही हम सारे एसेट्स को रिकॉर्ड करते हैं, हम कैरिंग अमाउंट पे रिकॉर्ड नहीं करते। जबकि यहां पर आप देख रहे हो सारे कैरिंग अमाउंट ये सारे, अगर नीचे इंफॉर्मेशन में फेयर वैल्यू नहीं दिया हुआ है हम एज्यूम कर लेंगे कि जो कैरिंग अमाउंट है वही फेयर वैल्यू है, और अगर फेयर वैल्यू दिया हुआ है तो हम फेयर वैल्यू लेंगे। क्योंकि कितने बार स्टूडेंट्स का ये क्वेरी रहता है कि सर हम कभी कभी कैरिंग अमाउंट लेते हैं, कभी कभी फेयर वैल्यू लेते हैं। नहीं, ऐसा नहीं, हम हमेशा फेयर वैल्यू ही लेते हैं। अगर फेयर वैल्यू हमारे पास नहीं है तो हम कैरिंग अमाउंट को क्या मान लेते हैं, फेयर वैल्यू मान लेते हैं और उसके अकॉर्डिंगली हम सॉल्व करते हैं। तो यहां पर आपको ये ध्यान रखना है, S limited and S S limited case में आपको क्या करना है, इनका प्रॉफिट जो इनका शेयर कैपिटल, इनका अदर इक्विटी, इनका रिजर्व, इनका रिटेन अर्निंग्स, ये जो सारे प्रॉफिट है ना, इसको आप बंटवारा करोगे between whom, parent company and non controlling interest. और पेरेंट कंपनी में भी बंटवारा होगा, pre acquisition profit and post acquisition profit में बंटवारा होगा। ये सारे प्रॉफिट्स का, that is share capital, other equity, reserve, retain earning.
हम ये पता करेंगे till the date of acquisition हमें क्या हक मिला, और फिर हम कंपेयर करेंगे इन्वेस्टमेंट से जो हमें हक मिला उसके बदले में हमने पैसा कितना दिया, ताकि उससे हम ये पता कर सकें कि क्या गुडविल है, क्या कैपिटल रिजर्व है। आई अंडरस्टैंड आपको अभी तक पूरा हंड्रेड परसेंट समझ में नहीं आएगा, पर मेरा ये सारा बात भी बताना जरूरी था ताकि आगे हम क्वेश्चन को बेहतर तरीके से समझ पाए। आगे जब हम सॉल्व करेंगे आपको सब कुछ समझ में आएगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। सबसे पहले अब हम क्या करेंगे, एसएस लिमिटेड को टारगेट करेंगे। एसएस लिमिटेड के अंदर हम ये देखेंगे कि क्या प्री एक्विजिशन प्रॉफिट है एंड क्या पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट है। आप देख सकते हो एसएस लिमिटेड का शेयर कैपिटल है 320 का एंड रिजर्व है इनका 80 का, रिटेन अर्निंग है इनका 60 का। That is overall other equity में इनका पैसा पड़ा हुआ है कितना, 140 का पैसा पड़ा हुआ है रिजर्व एंड रिटेन अर्निंग में। टोटल प्रॉफिट आज का डेट में, that is consolidate, consolidation date पे थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 को, ये consolidation डेट में इनका 140 का टोटल रिजर्व एंड सरप्लस में पैसा पड़ा हुआ है। अब आगे आप यहाँ पर देख सकते हो थर्टी सितंबर 2001 को एक्विजिशन हुआ था, जो भी एक्विजिशन हुआ थर्टी सितंबर 2001 को हुआ, लेकिन जो आज consolidation डेट का बैलेंस शीट है ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 का है, यानी आपका एक्विजिशन होने को छह महीना बीत चुका है। सितंबर 2001 में एक्विजिशन हुआ था और आज थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 है, यानी छह महीना बीत चुका है, है ना। आगे बढ़ते हैं, आगे आप देख सकते हो फर्स्ट अप्रैल 2001 का बैलेंसेस दिया हुआ है, फर्स्ट अप्रैल 2001 का बैलेंसेस दिया हुआ है एस लिमिटेड का एंड एस एस लिमिटेड का। मैं रिजर्व एंड रिटर्न अर्निंग को फिलहाल आपको समझाने के लिए एक साथ ग्रॉस कर दूंगा, यहाँ पर मैं अलग अलग से नहीं दिखाऊंगा, मैं इसे ग्रॉस कर दूंगा। ग्रॉस एस लिमिटेड का रिजर्व एंड सरप्लस कितना है 100 एंड एस एस लिमिटेड का कितना है 90। अब इसे अदर इक्विटी भी कह सकते हो, 100 एंड 90 है आपका। अब हमें क्या करना है, प्री एंड पोस्ट निकालना है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एस एस लिमिटेड, मैं इस डेट को मानता हूँ वन फोर टू थाउजेंड वन है, ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 और यहाँ पर हम रखेंगे थर्टी सितंबर 2001। ये क्या है, ये एक्विजिशन डेट है। थर्टी सितंबर को तो आपने एक्विजिशन किया था या फर्स्ट अक्टूबर एक ही बात है, कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा थर्टी सितंबर ही है। थर्टी सितंबर को आपने एक्वायर किया था, that is your acquisition date. Acquisition date से पहले यानी एक्विजिशन डेट तक जितना भी कमाया हुआ पैसा रहेगा वो सारा प्री एक्विजिशन प्रॉफिट रहेगा। यानी ये सारे एरियाज जो है ना, ये पूरे एरियाज जो है ये प्री एक्विजिशन प्रॉफिट है, हम इसे कह सकते हैं ये प्री एक्विजिशन पीरियड है, ठीक है। और ये सारे एरियाज जो हो गए ये क्या हो गया, पोस्ट एक्विजिशन पीरियड हो गए।
क्लियर। अब आपको ये देखना है कि एसएस लिमिटेड का 1/4/2001 को कितना बैलेंसेस था। एसएस लिमिटेड का 90 का बैलेंस था 1/4/2001 को। मैं यहां पर लिख सकता हूं 90, यहां पर मैंने लिख दिया 90। आप खुद बताओ ये प्री है या पोस्ट है? ऑब्वियसली प्री है, क्योंकि अभी तक तो एक्वायर हुआ ही नहीं बिजनेस। बिजनेस एक्वायर तो यहां पर हुआ है और इससे पहले का सारा कमाया हुआ धन क्या है? प्री है। अब हमें यह पता चल गया कि 90 था 1/4/2001 को, 1/4/2001 को 90 था इन्होंने बताया, और आज के डेट में एसएस लिमिटेड का 31 मार्च 2002 को कितना है? 140 है। 80 और 60 मिला दे तो ये 141 है, इनका 140 का बैलेंस है। यानी हमें ये पता चला कि यहां पर बैलेंस 90 है और यहां पर बैलेंस कितना है? 140 है। यहां बैलेंस 90 है तो यहां 140 है, मतलब ड्यूरिंग द एंटायर ईयर, पूरे एक साल में बताओ ना कितना कमाया होगा कंपनी ने। अपने आप तो 90 से 140 में नहीं पहुंच जाए ना, कंपनी ने प्रॉफिट्स अर्न किए ड्यूरिंग द एंटायर ईयर, यानी 1 अप्रैल 2001 से 31 मार्च 2002 तक, दैट इज एक साल में कंपनी ने कितना कमाया, पूरा का पूरा एक साल में कंपनी ने profit earned during entire year that is 2001 2 कितना कमाया कंपनी ने? 50 कमाया ना, क्योंकि 90 से पहुंच गया कहां पर? 140 पे, तो एंटायर ईयर में कंपनी ने 50 कमाया, ये हमें समझ में आया। चलो ठीक है, अब आप समझो यहां पर अगर एंटायर ईयर में कंपनी ने 50 कमाया, हम ये एज्यूम कर लेंगे कि जो प्रॉफिट कमाए वो इवनली ड्यूरिंग द ईयर कमाए गए, कोई सीजनल पीरियड वगैरह कुछ बोला हुआ नहीं, हम उसे मानेंगे भी नहीं, हम मानेंगे कि पूरा 12 महीना काम चलता है एंड 12 महीना में ही हमारा ये पूरा 50 का प्रॉफिट हुआ है। तो अगर 12 महीना में हमने 50 कमाया है तो डेट मीन्स 6 महीना में हमने कितना कमाया होगा? 25 इवनली, और नेक्स्ट 6 महीना में 25। तो हम ये मान लेते कि पहला 6 महीने में फर्स्ट 6 मंथ हमने कितना कमाया? 25 कमाया। नेक्स्ट 6 मंथ, ध्यान देना आप थोड़ा सा टाइम लेंगे हम अभी, ताकि बाद में जब आप सॉल्व करोगे ना आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, मैं गारंटी दे रहा हूं। बस अभी आप एक एक चीजों को समझो, अच्छे से ध्यान दो। 25 फर्स्ट 6 मंथ है, नेक्स्ट 6 मंथ कितना हो जाएगा? 25। यानी हमें पता चल गया कि 1 अप्रैल को 90 था और पहला 6 महीने में 25 कमाएगा और फिर बाद में नेक्स्ट 6 महीने में 25 कमाएगा। तो यानी ओवरऑल तो आज का बैलेंस तो 140 है, जिसमें हम ये कह सकते हैं, अब हम निकाल सकते हैं कि प्री एक्विजिशन पीरियड का कितना प्रॉफिट है एंड पोस्ट एक्विजिशन पीरियड का कितना प्रॉफिट है। क्या ये प्री एक्विजिशन है? यस, ये प्री है पूरा का पूरा। फर्स्ट 6 मंथ्स भी पूरा का पूरा क्या है? प्री है, तो ये भी प्री होगा। नेक्स्ट 6 मंथ्स क्या होगा? पोस्ट होगा, तो ये पोस्ट हो गया। यानी हमें ये पता चल रहा है कि प्री एक्विजिशन प्रॉफिट जो है।
90 प्लस 25 है ना, ये वाला और ये वाला 90 और 25 प्री हो गया, क्योंकि एक्विजिशन डेट से पहले का जितना कमाया हुआ पैसा है वो सारा प्री है। ये 90 भी एक्विजिशन डेट से पहले का है, ये 25 भी एक्विजिशन डेट तक का है, एक्विजिशन डेट से पहले तक का है, मतलब यानी कितना हुआ ये 115 हुआ। और फिर पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट का बात करें कितना आएगा 25, यानी ये 25 है, यानी टोटल हो गया कितना 140। तो आप देख सकते हो बैलेंस शीट में तो 140 है, 140 आपका बैलेंस शीट में था, और हमने 140 से ये पता कर लिया कि क्या प्री है और क्या पोस्ट है। एक सेकंड ना, क्या प्री एंड क्या पोस्ट है हमने ये पता कर लिया एकदम सिंपल तरीके से। चलो अच्छे से समझ में आया हमें ये चीज। अब हम क्या करेंगे आगे, शेयर कैपिटल 320 है, ऑब्वियसली शेयर कैपिटल 320 मानेंगे पहले से शेयर इशू किया हुआ है, तो ये पूरा का पूरा शेयर कैपिटल प्री होगा। और अब हमेशा ध्यान रखना शेयर कैपिटल को तो अब आंख बंद करके ये मानना कि ये प्री ही होगा, क्योंकि पहले से शेयर इशू किया हुआ रहता है। और ऐसे भी शेयर कैपिटल के पैसे से हम कभी भी प्रॉफिट्स वगैरह बांट भी नहीं सकते, डिविडेंड कभी बांट सकते हो नहीं बांट सकते ना, कुछ भी नहीं कर सकते। इसलिए हम उसे हमेशा शेयर कैपिटल को प्री ही मानते हैं, क्योंकि वो हमेशा कैपिटल प्रॉफिट ही रहता है। क्योंकि हम अभी हम करेंगे भी क्या, प्री वाले को हम कैपिटल के साथ एडजस्ट करते हैं, पोस्ट वाले को हम रिटेन अर्निंग के साथ एडजस्ट करते हैं। इसलिए शेयर कैपिटल तो हमेशा कैपिटल प्रॉफिट ही माना जाता है। तो आपको ध्यान में रखना है शेयर कैपिटल ऑलवेज प्री होगा, ध्यान रहिए ऑलवेज प्री होगा। दैट इज हमें ये पता चल गया। सबसे पहले हम एस एस लिमिटेड का बात करेंगे, total share capital and other equity, SS का कितना है, इनका शेयर कैपिटल कितना है 320, और अदर इक्विटी कितने का है 80 60 140 का है ना, यानी कितने का हो गया 420 460 हो गया ना, 460 का टोटल शेयर कैपिटल है। ध्यान देना यहाँ पर मैं एक काम कर देता हूँ, प्लस लिख देता हूँ यहाँ पर 320 का, ये शेयर कैपिटल है, क्योंकि ये भी पूरा का पूरा कहाँ चला जाएगा, ये प्री है ही, ये भी पूरा का पूरा प्री हो जाएगा आपका, है ना। तो अब हमें पता चल गया कि टोटल शेयर कैपिटल कितने का, 460 का है, जिसके अंदर प्री वाला प्रॉफिट एंड पोस्ट वाला प्रॉफिट, प्री प्रॉफिट कितना हो गया वन थ्री ट्वेंटी और वन हंड्रेड फिफ्टीन, और पोस्ट वाला कितना हो गया 25 ही है ना, 25 है, यानी आप कह सकते हो 420 435 हो गया ये, और ये हो गया 25, 445 460 हो गया आपका। तो टोटल हमने 460 का हिसाब निकाल लिया यहाँ पे। अब देखो ये जो प्री प्रॉफिट है एसएस लिमिटेड का, ये किसका है, ये ऑब्वियसली हम एसएस लिमिटेड का ही बात कर रहे हैं अभी तक। एसएस लिमिटेड का हमने शुरुआत में निकाला था कि एसएस लिमिटेड का जो भी प्रॉफिट होगा उसमें 60% हिस्सा पेरेंट का है और 40% हिस्सा एनसीआई का है, है ना। तो यहां पर अब हम क्या कर सकते हैं, इसका बंटवारा कर सकते हैं।
हम इसका बंटवारा करेंगे, इसका भी बंटवारा करेंगे। 60% जो है वो पेरेंट का है और 40% किसका है, एनसीआई का है। पोस्ट में भी 60% किसका है, पेरेंट का है और 40% किसका है, एनसीआई का है। क्लियर? तो यहाँ पर 435 का 60% कितना होता है, 261, और 435 का 40% 174, 25 का 60% ऑब्वियसली 15 होगा एंड ये क्या होगा, 10 होगा। अब ध्यान से सुनो, जो प्री एक्विजिशन प्रॉफिट है मैंने बताया था ये एडजस्ट होगा विद इन्वेस्टमेंट, that is ये क्या करेगा, हम ये देखेंगे कि हमें इतना हिस्सा मिला है, यानी एक्विजिशन डेट तक का प्रॉफिट में हमें इतना हिस्सा मिला है और इसके बदले में हमने पेमेंट कितना किया ये हम देखेंगे। इसलिए हम इसे क्या करते हैं, इसे हम कैपिटल रिजर्व कहते हैं, क्योंकि ये कैपिटल प्रॉफिट है, ये हासिल करने के लिए आपने बदले में कंसीडरेशन दिया होगा। इसे हम हमेशा क्या करते हैं, एडजस्ट करते हैं with consideration paid, that is investment. और ये क्या हो गया, ये तो एनसीआई का हक हो गया, ठीक है। अब ये वाला क्या, ये खून पसीना का कमाई है, क्योंकि पोस्ट प्रॉफिट है, पोस्ट प्रॉफिट में आपका खून पसीना लगा हुआ है। हम इसे कहाँ दिखाते हैं, रिटेन अर्निंग में दिखाते हैं। और ये वाला क्या हो जाएगा, ये ऑब्वियसली एनसीआई है। एनसीआई में प्री पोस्ट करने की जरूरत नहीं, एनसीआई हमारा है नहीं, बाहर वालों का वो खुद करेंगे जो उन्हें प्री पोस्ट करना है, हमें करने की जरूरत नहीं। तो हम एनसीआई का टोटल बता देंगे कि एनसीआई तेरा ये खाता है, अपना वाला तो मैं प्री पोस्ट कर दूंगा, मेरा जो है मेरा 60% हिस्सा मैंने बता दिया कितना प्री है मेरा, कितना पोस्ट है मैंने बता दिया। अब, अ, बाकी एनसीआई वालों का हम एज इट इज छोड़ देंगे, हमें मतलब नहीं। अब मैं एक और वेरिफिकेशन करने के लिए आपको बता देता हूँ, टोटल जो है शेयर होल्डर फंड, ये तो है total share holder fund SS limited का क्या 320, 80 और 60, यानी टोटल 560 हुआ ये 561 है टोटल। अब अगर आप देखोगे 560 टोटल है शेयर होल्डर फंड, जिसमें आपका पेरेंट का 60% ही तो हिस्सा है, क्योंकि 40% हिस्सा तो एनसीआई का है, यानी 560 का 60% कितना हुआ, 336 आ रहा है। आप चेक कर लो, 560 का 60% इज व्हाट, 336 आ रहा है, यानी टोटल 336 किसको मिलना चाहिए, 460 था क्या, सॉरी 320, 420, 460, हाँ गलत बोल दिया मैंने, 460, सॉरी सॉरी 460 है आपका, ठीक है। वापस से चेक कर लेता हूँ, 460 का 60% किसका है, पेरेंट का है, डेट इज 276 जो है वो पेरेंट का है, और बाकी किसका है, एनसीआई का। तो हम चेक करेंगे क्या पेरेंट का 276 आ रहा है, देखो आप 261 प्री है और 15 पोस्ट है, और 261 प्लस 15 करेंगे तो 276 आ ही रहा है। यानी हमें पता चल चुका है कि हाँ एकदम हिसाब बराबर है हमारा, 276 का हमारा हिस्सा था जिसमें प्री में कितना गया हमने निकाला, पोस्ट में कितना गया हमने निकाला। बस आपको ये ध्यान में रखना है कि शेयर कैपिटल जो है वो हमेशा प्री रहेगा और जो प्रॉफिट कमाया गया 90 पहले से था, एक्विजिशन डेट से पहले का कमाया हुआ था 90, तो ये पूरा का पूरा क्या हो गया, प्री हो गया। एंड बाद में जो ड्यूरिंग द ईयर हमने 50 कमाया, जिसका आधा प्री आधा पोस्ट होगा, क्योंकि मिड ऑफ द ईयर में यहाँ पर एक्वायर किया गया, तो इससे पहले का कमाई तो प्री होगा। यानी अल्टीमेटली हमने प्री पोस्ट निकाल लिया कि क्या प्री है क्या पोस्ट है। तो ध्यान रहे, इसको मैं वापस से लिख रहा हूँ, ये सीआर है, ये एनसीआई है, इतना exam में नहीं लिखना, मैं आपको समझाने के लिए इतना लिख रहा हूँ अभी। ये रिटेन अर्निंग है और ये फिर से क्या है, एनसीआई है। क्लियर? तो डेट मीन्स हमने एक बार के लिए हमने एसएस लिमिटेड का हिसाब कर लिया, एसएस लिमिटेड का हमने हिसाब किया, और आपको पता है हमने एसएस लिमिटेड का क्या हिसाब किया, share capital and other equity का हिसाब किया, यही हिसाब किया। और मैं बता दूं इतना ही करना है, बाकी सारा कुछ करना ही नहीं आपको, इतना ही करना है। सेम वे में हम क्या करेंगे, एस लिमिटेड का भी यही हिसाब करेंगे। एस लिमिटेड का share capital, reserve, retain earning, ये तो हमें पता ही, ये प्री होगा, है ना, ये तो प्री होने, और बाकी 100 और 50 जो है वो प्री पोस्ट में बटेगा आपका, क्योंकि share capital will always be pre, ये आपको ध्यान पे रखना है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, एस लिमिटेड का बात करते हैं। एस लिमिटेड के केस में भी हम ऐसे बनाते हैं, ये 1/4/2001 है, अब फटाफट होगा, आपको टाइम नहीं लगेगा। थर्टी सितंबर 2001 ये आपका क्या है, एक्विजिशन डेट है, है ना, और यहाँ पर आ जाएगा thirty first March two thousand two। Clear? तो यहाँ पर क्या हो गया ये, अब मैं सिंपल वे में बताऊंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा। ये आपका क्या हो गया, प्री एक्विजिशन हो गया, ये पोस्ट हो गया, ये आपका प्री एक्विजिशन पीरियड हो गया, ये आपका पोस्ट एक्विजिशन पीरियड हो गया, क्योंकि ये एक्विजिशन डेट है तो इसके बाद का तो पोस्ट, इससे पहले का प्री, है ना। तो यहां पर आप देखो 1/4/2001 को एस लिमिटेड का 1/4/2001 को कितना था, 100 था। 1 अप्रैल 2001 को एस लिमिटेड का कितना था, 100 था ना। तो ये 100 क्या होगा, पूरा का पूरा प्री होगा, यानी यहां पर 100 था बैलेंस, यहां पर 100 था बैलेंस, और यहां पर बैलेंस कितना है ये भी देख लेते हैं। थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 का बैलेंस कितना है, ये रहा। शेयर कैपिटल तो प्री, उसको अलग से हटा दो, रिटेन अर्निंग और रिजर्व मिला के कितना है, 150, और इधर देखो रिजर्व और रिटेन अर्निंग मिला के कितना है, 100 है, है ना, एग्रीड। तो इससे हमें पता चला यहाँ पर 150 है, यानी एंटायर ईयर में कितना कमाया गया, ऑब्वियसली 50, 100 और 150 का डिफरेंस कितना है, 50, यानी आप कह सकते हो प्रॉफिट 2001 टू, यानी एंटायर ईयर का कितना है, 50 है, जिसका आधा प्री आधा पोस्ट, यानी 25 क्या होगा, प्री 25 पोस्ट, और इधर 25 पोस्ट, ये आपका प्री हो जाएगा, ये भी आपका प्री हो गया क्योंकि प्री से पहले है, और ये आपका क्या हो जाएगा, पोस्ट हो जाएगा। एग्रीड। और हमें पता है शेयर कैपिटल तो क्या होगा, प्री ही होगा। अब हम क्या करेंगे, S limited total share capital and other equity कितना है हमारा, 400 है और 150 ना, <coughs> सॉरी एक सेकंड, हाँ 400 प्लस 150 यानी 550 है इनका टोटल, जिसमें से हमें पता है 400 क्या होगा, पूरा का पूरा प्री ही होगा, और ये 150 के अंदर, अच्छा हमने लिखा नहीं ना, हम लिख देते हैं, रुको इसको लिख लेते हैं ऐसे करके, प्री प्रॉफिट कितना हो गया 100 और 25, 125, पोस्ट प्रॉफिट कितना हो गया 25, और ये मिला के 150 हो रहा है आपका, है ना, 550 आपका। तो अब हम क्या करेंगे, 550 जो है ना एस लिमिटेड का, इसे हम बांटेंगे प्री में और पोस्ट में। तो आप देख सकते हो प्री में हम क्या क्या रखेंगे, 400 तो शेयर कैपिटल पूरा का पूरा प्री हो गई, और बाकी 125 का प्री प्रॉफिट हमने निकाला, 400 तो शेयर कैपिटल प्री होना ही है पूरा, और यहाँ पर 100 और 25 प्री था, 125 प्री है आपका, ये अदर इक्विटी का पार्ट हो गया, और इधर सिर्फ 25 है आपका जो कि पोस्ट रहेगा, यानी इधर कितना हो गया 525 हो गया, इधर कितना हो गया 25, यानी ओवरऑल हो गया 550। और टोटल भी तो आप देख सकते हो 550 है, ये सारा मिला के, है ना, सारा मिला के 550 हो रहा है, यानी 550 का हमने हिसाब किया, यानी डेट मीन्स मैंने ये सारा आपको समझा, अब इसको गंदा हो गया ना, इसको मिटा देता हूँ मैं, ये 550 है ना यहाँ पर, और यहाँ पर 460, इसका हिसाब, यानी हमने ये हिसाब और ये हिसाब का हमने बंटवारा कर लिया। अब ये 525 जो है ये प्री है ना, अब इसमें क्या पूरा का पूरा एंटायर हिस्सा पेरेंट का? नो, एस लिमिटेड का हम बात कर रहे हैं, एस लिमिटेड, एस लिमिटेड में आप देखो हमने पहले से निकाल के रखा था, एस लिमिटेड कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा। एस लिमिटेड में 80% पेरेंट का है और 20% किसका है, एनसीआई का है ना। तो अभी हम क्या करेंगे, 80% और 20%, यहां पर भी 80% एंड 20%, एग्रीड। 80% हिस्सा कहाँ जाएगा, इंटू 80%, 420, 525 का 20%, 105, 25 का 80% तो मुझे पता है 20 होता है और ये 5 होता है, मैंने पढ़ा है। तो यहाँ पर देखो ना 420 जो है ये कहाँ जाना चाहिए, कैपिटल रिजर्व, क्योंकि प्री प्रॉफिट है ना, कैपिटल रिजर्व से एडजस्ट होगा ना। और ये 105 जो है ना ये एनसीआई है, एनसीआई में तो प्री पोस्ट करते ही नहीं है हम, जरूरत ही नहीं है हमें। और यहाँ पर ये जो 20 है ये आपका कहाँ जाएगा, रिटेन अर्निंग में, और ये पी कहाँ जाएगा, एनसीआई में जाने वाला। तो डेट मीन्स हमने निकाल लिया ना यहाँ पर कि क्या प्री है क्या पोस्ट है, ये सारा चीज़ हमने निकाल लिया। अल्टीमेटली मैं आपको समझा दूं हमने क्या किया, S limited and S S limited का शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी का बंटवारा कर दिया। अब आप बोलोगे इतना टाइम लग गया, अब टाइम ही नहीं लगी आपको, इतना कर लिया ना काफी है, अब आपका exam में आराम से सॉल्यूशन होगा। आपको क्या करना पता है, पी लिमिटेड का बैलेंस शीट एज इट इज आएगा एंड एस लिमिटेड और एस एस लिमिटेड के सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को भी हम एज इट इज दिखाएंगे। हम क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ ये शेयर कैपिटल का जो बंटवारा किया उसके अकॉर्डिंगली दिखा देंगे और साथ साथ में ये इन्वेस्टमेंट को क्या करेंगे उसके साथ हम एडजस्ट कर देंगे, ये हम करेंगे बाद में। अब हम क्या करते हैं, स्ट्रेट अवे सबसे पहले हम बैलेंस शीट बनाते हैं और मैं जैसे बनाऊंगा वैसे ही आप बनाते जाना, तब आपको इजीली समझ में आएगा सारा चीज़। हम एक एक करके बैलेंस शीट पूरा बनाते जाएंगे, मेरे हिसाब से बनाना पूरा अच्छे से। अब ध्यान देना भैया, आप कैसे बनाते हो मुझे मतलब नहीं है, अब या मैं जैसे बना रहा हूँ प्लीज़ वैसे आप ध्यान दो। अब भूल जाओ पहले आप कैसे बनाते थे बैलेंस शीट। ये कौन सा होगा, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट, क्योंकि आपने मेरे जैसे बनाना सीख लेना है, गारंटी आपको exam में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा। हम पहले इधर एसेट साइड रखते हैं क्योंकि आईसीआई भी पहले एसेट्स रखते हैं, और यहाँ पर हम लिखते हैं इक्विटी एंड लाइबिलिटीज। क्लियर है? एसेट्स रखते हैं। एसेट्स के अंदर आपका non current assets, current assets, ये सब मैं फिलहाल क्लासीफाई नहीं करूंगा, जरूरत ही नहीं है, exam में भी जरूरत नहीं है। टाइम बचाओ यार, 3 घंटे में कितना लिखोगे आप, है ना, एक ही को थोड़ा पूरा टाइम देना 3 घंटे का। तो अभी हम पहले एसेट्स में क्या करेंगे, सबसे पहले ध्यान से सुनना, पी लिमिटेड का बैलेंस शीट को उतारेंगे। और मैंने बताया था पी लिमिटेड का बैलेंस शीट तो एज इट इज आएगा, क्योंकि पी लिमिटेड में किसका होल्डिंग नहीं है, किसी का भी होल्डिंग नहीं है। पी लिमिटेड का balance sheet as it is उतारेंगे। पी लिमिटेड का देखो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट कितना है, 320। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट मैंने लिख दिया यहाँ पर ब्रैकेट में 320, है ना, ब्रैकेट ओपन करके लिख दिया 320। मैं बस इन्वेस्टमेंट को एक बार छोड़ूंगा, लीव किया मैंने एक बार इसको, ये इन्वेस्टमेंट को एक बार छोड़ूंगा क्योंकि ये बाद में एडजस्ट होगा, एक बार इसे छोड़ेंगे बाद में मिला लेंगे। इसको हम छोड़ें इसलिए हमने इसको सर्कल कर दिया क्योंकि ये छूटा हुआ है हमारा भी, है ना। 320 हमने ले लिया। अब आगे इन्वेंट्री है, ट्रेड रिसीवेबल से आपका बिल्स रिसीवेबल से, चलो inventory, trade receivables, bill receivables, inventory कितना है, 220, 260, 72।
सेवेंटी टू हमने डाला, ये डाल दिया सारा। कैश इन हैंड 228 है, cash and bank balance 228 ये हमने डाल दिया, ये सारा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर पी लिमिटेड का मैंने ये सारा डाल दिया, पांच फिगर डाल दिया हमने, बस इन्वेस्टमेंट को छोड़ा। अब इनका इक्विटी एंड लाइबिलिटी भी डालेंगे, ये सारे भी एज इट इज आएंगे, इनके तो सब कुछ एज इट इज आएंगे। एक चीज़ का ध्यान रखना, पेरेंट का कभी भी है ना रिजर्व एंड रिटेन अर्निंग को बंटवारा मत कर देना। किससे बंटवारा करोगे? पेरेंट का तो खुद का ही सारा है, पेरेंट का तो कोई holding company है ही नहीं, तो पेरेंट का बंटवारा मत करना, पेरेंट का हमेशा एज इट इज आएगा। पेरेंट का शेयर कैपिटल 600 है तो शेयर कैपिटल हम 600 दिखा देंगे, और reserve and surplus retain earning जो है वो भी दिखा देंगे। चलो इसको थोड़ा सा हम गैप देके करेंगे, थोड़ा सा जगह दे देता हूँ मैं इसको। कितना 180 और 160 है ना, 180 एंड 160 हमने डाल दिया। फिर 470 का ट्रेड पेबल्स है और बिल्स पेबल में 30 है। हम बाद में सब कटाकुटी करेंगे जो भी करना है। ये नहीं मैं बता रहा हूँ, आगे का जो इन्फॉर्मेशन है मतलब ही नहीं है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन को बाद में एडजस्ट कर लेंगे, पहले कौन सा बना लेंगे, वही इजी प्रोसेस रहता है। पहले बंटवारा कर लो, प्री पोस्ट कर लो और सीधा बैलेंस शीट बना दो। फिर लास्ट में जो भी इन्फॉर्मेशन बचेगा उसका मैं डबल इफेक्ट दिखा दूंगा। उससे क्या होगा, आपके दिमाग में स्ट्रेस नहीं रहेगा, आपको फोकस पहले क्या रहेगा, कौन सा बनाना है। एक बार कौन सा बन गया बाद में तो छोटे छोटे बच्चों को ऐसे संभाल लेंगे हम, इसलिए पहले कौन सो बनाने पे ही फोकस करना। और जैसे मैं बना रहा हूँ, मैंने अभी तक कुछ नहीं किया, मैंने अभी तक बंटवारा करना सिखाया, टाइम लगा बंटवारा करना सिखाने पर, क्योंकि मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि आपको कुछ भी नहीं आता है। एक बार आप सीख जाओगे तो आपको टाइम ही नहीं लगेगा बंटवारा करने में, आप स्ट्रेट वे बैलेंस शीट में आप आओगे। तो ये आप देख सकते हो <clears throat> मैंने पी लिमिटेड का सारा एसेट्स एंड लाइबिलिटीज इक्विटी सबको उतार दिया सिवाय इन्वेस्टमेंट को छोड़ के। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट टारगेट लेंगे एस लिमिटेड को। एस लिमिटेड का भी हम ऐसे ही करेंगे, एस लिमिटेड का प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट हम 360 उतार देंगे। फिर इनका इन्वेस्टमेंट को भी हम छोड़ देंगे एक बार, बाकी इनका inventory, trade receivables, cash in hand ये सब उतार देंगे 70, 100, 40। इसके बाद नेक्स्ट देखो, अब मैं बता दूं, ये आप मत लेना क्योंकि इसका आपने बंटवारा किया ना, हमने पेरेंट का तो सारा लिया था ये, लेकिन ये वाला क्यों ले रहे हो, इसका तो बंटवारा किया हुआ वहां से लेंगे, वो जो बंटवारा करके रखा हुआ है ना 550 का प्री पोस्ट में। इसलिए हम हमेशा ये ध्यान पे रखना है आपको, तीन ही चीज नहीं लेना है पहले बैलेंस शीट बनाते समय। क्या? पहला तो इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा आपका, दूसरा share capital and other equity, मतलब दो चीजें बोल सकते हो, इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा किसका, कोई भी इन्वेस्टमेंट हो मत लेना, और फिर सब्सिडरी कंपनी जो भी, चाहे वो सब सब्सिडरी हो, इंटरमीडिएट सब्सिडरी हो, जो भी हो, सब्सिडरी कंपनी का share capital and reserve and surplus को एक बार इंक्लूड मत करना, क्योंकि उसका आपने बंटवारा कर रखा होगा। तो हम ये इसको एक बार क्या करेंगे, इसको इग्नोर करेंगे, फिलहाल नहीं लेंगे ये सारे। बच्चे क्या 230 और 70, यानी इनका दो ही चीज़ है, 230 और 70 है, ट्रेड पेबल्स और बिल्स पेबल। मैंने लिखा है, बाद में काटेंगे बिल्स पेबल में किसका क्या ड्यू है, म्यूचुअल ओइंग बाद में देखेंगे। चलो हमने एस लिमिटेड का भी सारा ले लिया, बस एस लिमिटेड का हमने क्या नहीं लिया पता है, इन्वेस्टमेंट नहीं लिया और share capital and reserve and surplus नहीं लिया, बाकी सारा बैलेंस शीट हमने एज इट इज उतारा। फिर नेक्स्ट हम एस एस लिमिटेड को टारगेट करेंगे, 300 प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट 50, 220, 30, 40, है ना, सारा ले लिया। देखो ये तीन तो आएगा नहीं, ट्रेड पेबल्स 180 और कुछ नहीं है। तो अब देखो ना, मैंने बैलेंस शीट तो बनाया, कुछ हद तक तो अभी बैलेंस शीट बनाया मेरा। अब इस बैलेंस शीट में मैं बता दूं क्या क्या नहीं आया, जो जो सर्कल किया वो वही नहीं आया, ये 340 नहीं आया, ये 280 नहीं आया, इसके अलावा ये सारे फिगर्स आ गए, है ना। और इक्विटी एंड लाइबिलिटी में ये वाला पार्ट नहीं आया, ये वाला पार्ट नहीं आया, इसके अलावा सारे फिगर्स आ गए। यानी आप कहोगे बैलेंस शीट तो इनका तो मैच ही है क्वेश्चन वाला, अब इनका जो जो हमने अभी तक नहीं लिया ये सारा अगर हम ले लेंगे तो अपने आप ही ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, मैच हो जाएगा ना। तो यहाँ पर आप समझो, अभी हम क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट को एक बार रोक देंगे, एक बार रुक जाओ, इन्वेस्टमेंट को रोक देंगे। हम पहले क्या करेंगे, ये जो है ना जो हमने अभी तक नहीं लिया, 550 का हमारा नहीं लिया, 460 का हमने नहीं लिया, ये डिफरेंस रहेगा ना, तो ये सारा हम डालेंगे। एक बार कौन सा डालें, 460 वाले को टारगेट करते हैं और फिर 550 वाले को टारगेट करेंगे। यानी एसएस लिमिटेड का जो अभी तक हमने share capital and reserve and surplus नहीं लिया एसएस लिमिटेड का, उसको हम टारगेट करेंगे 460 वाला। तो अब यहाँ पर देख सकते हो, चलो उसको टारगेट करने से अच्छा एक और उपाय है आपके पास, आपके पास तो बंटवारा है ही पूरा, 550 का बंटवारा ये रहा, 420, 105, 20 और 5, और उसका भी है ना, ये रहा 460 का भी बंटवारा है आपके पास। तो चलो ठीक है, हम यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये बैलेंस शीट जो हमने बनाया ना, इसी के नीचे मैं क्या लिखूंगा, कैपिटल रिजर्व लिखूंगा, क्योंकि कैपिटल प्रॉफिट से आपको एडजस्ट करना है। फिर लिखूंगा मैं एनसीआई और रिटेन अर्निंग लिखूंगा। मैं क्यों लिखूंगा आपको पता चलेगा क्यों लिख रहा हूं मैं। अब देखो, अब यहाँ पर।
एकदम शुरुआत में आते हैं। यहाँ पर हमने देखो बंटवारा किया था ना, हमने बोला ये जो 261 है, ये 261 है, हमने क्या बोला सीआर है ना, 174 क्या है एनसीआई, 174 एनसीआई मैंने उतार दिया सीआर और एनसीआई पे। फिर 15 क्या है रिटेन अर्निंग, 10 क्या है एनसीआई, ये हमने एनसीआई भी उतार दिया। उसके बाद क्या हमने ये सारा उतार दिया? यस, मतलब ये सारा उतार दिया और इसको हम टोटल भी करके देख लेते हैं। यहाँ पर ये उतारा हुआ है ना, यहाँ पर आया हुआ है सारा 261 प्लस 174 प्लस 10 प्लस 15, 174 प्लस 10 प्लस 15 ना 460 हो रहा है। ये चारों का अगर आप टोटल करोगे 460 हो रहा है आपका। और क्या 460 था किसी का एक का टोटल? हाँ ये रहा, इसका टोटल 460 था ना, और ये 460 हमने उतार दिया, चारों का मिला के टोटल 460 हो रहा है। अब दूसरे वाले का भी हम कर देते हैं। सीआर कितना 420 है, ये देखो सीआर 420, चलो सीआर में लिख दिया 420, क्योंकि पेरेंट का खुद का है ना वो, वो भी प्री प्रॉफिट है तो सीआर में जाएगा। 105 एनसीआई, उसके बाद 20 और 5 ना, 20 आरई में जाएगा रिटेन अर्निंग में, और 5 जाएगा कहाँ पर एनसीआई पे। अब ये वाला, ये चार फिगर जो थे, ये चार फिगर हमने एस लिमिटेड का उठाया, इसका हम टोटल कर लेते कितना है, 420 प्लस 105 प्लस 5 प्लस 20, 550 हो रहा है, है ना, 550 हो रहा है। तो यहाँ पर देखो ना, ये रहा 550 था ये, यानी आप कह सकते हो 550 और 460, यानी टोटल मिला के कितना होता है 1010 होता है, 500 900 1010 होता है। और इसका जो हमने डाला अभी तक टेबल, यहाँ पर भी 1010 है अभी। ये सबको टोटल करके देख लो, अगर आपको डाउट हो रहा है तो पॉज करके टोटल करके देख लो आप, ये 1010 हो रहा है आपका, ठीक है। तो हमने क्या किया, share capital and reserve and surplus को सीआर में, यानी प्री प्रॉफिट का अपना मेरा प्री प्रॉफिट को मैंने यहाँ पर डाल दिया, एनसीआई का प्री पोस्ट दोनों ही है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ताकि आपको बाद में समझ में आए। ये मेरा प्री प्रॉफिट, ये एनसीआई का प्री एंड पोस्ट दोनों है ये, और ये मेरा पोस्ट प्रॉफिट है, खून पसीना का कमाई है ना। यानी सीआर मेरा प्री प्रॉफिट है, एनसीआई उसका प्री उसका पोस्ट दोनों ही है, और आरई जो है ये मेरा पोस्ट प्रॉफिट है, यानी मैंने अपना और मेरा प्री और पोस्ट बंटवारा कर दिया ना हमने। अब यहां पर आप देखो ये जो 261 है ये आपको मिला है ना, एक्विजिशन डेट तक का हिस्सा मिला, और ये भी आपको एक्विजिशन डेट तक का हिस्सा मिला। क्या ये फ्री में मिला? नहीं मिला ना फ्री में, इसके बदले में आपने पैसा दिया है। एक्विजिशन डेट में ये एक्वायर किया था आपने, इतना हक आपको मिला था एक्विजिशन डेट में, और इतना हक को हासिल करने के लिए आपने पैसा दिया, इतना हक को हासिल करने के लिए आपने क्या दिया है? पैसा दिया है। कितना पैसा दिया हमें ये जानना है। तो आप यहां पर देखो आपने कितना पैसा दिया, ये रहा इन्वेस्टमेंट। पी लिमिटेड ने 340 दिया, पी लिमिटेड ने कितना दिया? 340 दिया ना एक जगह पे, और एस लिमिटेड ने 280 दिया। तो अब यहां पर देखो ये हक को एक्वायर करने के लिए पी लिमिटेड पेस 340 है ना, और एस लिमिटेड पेस, एस लिमिटेड ने कितना दिया? इन्वेस्टमेंट वही है जो इन्वेस्टमेंट आपका बिजनेस में इन्वेस्टमेंट हुआ है। 16 लाख शेयर्स के लिए S limited, in S limited में इन्वेस्टमेंट किया, और 12 लाख शेयर्स एस एस लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट किया। एस ने कितना दिया? 280। पी ने दिया 340, एस ने दिया 280, 280। तो यहां पर देखो पी ने 340 दिया, यानी पी का पूरा खुद का, पी का ही तो कौन सा बना रहे, पी का पूरा अपना हो गया ना ये। लेकिन अब यहां पर दो, देखो एस लिमिटेड अगर पे करता है, एस लिमिटेड जो भी पेमेंट करता है, क्योंकि पी लिमिटेड का भी हिस्सा है तो ऑटोमेटिकली पी लिमिटेड का भी तो पेमेंट जा रहा है। एस लिमिटेड में पी लिमिटेड का हिस्सा कितना है? 80% है, और 20% किसका है? एनसीआई का है। यानी एस लिमिटेड जो भी पेमेंट करेगा उससे ऑटोमेटिकली पी लिमिटेड का खाता 80% से डिडक्ट हो जाएगा। यानी इस 280 का 80% तो पी का पेमेंट क्या हुआ है, यानी 224 किसका पेमेंट है? ये पी का पेमेंट है 224, और 280 का 20% 56, ये किसका पेमेंट है? ये एनसीआई के खाते से पेमेंट हुआ। मतलब पी लिमिटेड खुद पेमेंट करे तो पी में तो कोई एनसीआई वगैरह है नहीं, पी का अपना कितना लगा? 340 लगा। लेकिन एस ने जब 280 दिया तो एस में पी का अपने पॉकेट से कितना गया? पी का तो 80% हिस्सा था, एस ने पेमेंट किया इसलिए पी अपना चेक करेगा, पी अपना चेक करेगा कि उसका 224 लगा है, और एनसीआई का बाकी कितना लगा? 56 लगा। तो अब हम यहां पर देखेंगे पी का पेमेंट कितना हुआ, 340 और 224, 340 एंड 224 पेमेंट किसने किया? पी ने किया। Therefore paid rupees 340 and rupees 224 to acquire interest in S Limited and SS Limited, है ना। Also NCI pays through S Limited एनसीआई ने पे किया थ्रू एस लिमिटेड कितना, रुपीज फिफ्टी सिक्स, है ना। तो अब यहाँ पर क्या करें, ये जो पेमेंट है पेमेंट हम एडजस्ट कर देंगे। 340 और 224 तो कितना किसने दिया है, 340 और 224 तो हमने दिया है ना, मेरा, मेरा ये मेरा प्री प्रॉफिट है, ये दोनों को हासिल करने के लिए मैंने ये, ये पेमेंट किया है, इसलिए मेरा इन्वेस्टमेंट से एडजस्ट हो गया। और एनसीआई ने भी पेमेंट कितना किया, 56 का पेमेंट एनसीआई ने भी तो किया है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो हमने पहले क्या किया, पहले तो हमने क्या किया, ये जो टोटल था 550 और 460 हमारा इक्विटी एंड लाइबिलिटी साइड का टोटल था, ये हमने डाला है ना। और फिर ये जो इन्वेस्टमेंट था 340 और 280, इसको हमने माइनस भी तो कर दिया। आप ऐसे भी देख सकते हो इक्विटी एंड लाइबिलिटी में है 550 और 460 और एसेट साइड में 340 और 280, तो दोनों का नेट ऑफ करेंगे, दोनों का नेट ऑफ करेंगे ना हम, क्योंकि एसेट साइड में आपका दोनों उल्टा एक दूसरे का। तो यहाँ पर ये वाला देखो अपने आप ही माइनस हो गया 340 और 280, ये रहा 340 और ये दोनों मिला के 280 अपने आप ही एडजस्ट हो गया। यानी आप ये कह सकते हो कि ये जो मैंने बनाया इसके अंदर सब्सिडरी का, दोनों सब्सिडरी का share capital, reserve and surplus आ चुका है, एंड जो इन्वेस्टमेंट हमने छोड़ा था वो भी इसमें आ चुका है, माइनस हो गया। यानी ऑल टुगेदर जो जो आइटम आपने छोड़ा था सर्कल किया हुआ, ये सारा आइटम हमने अभी डाल दिया ना, ये रहा, ये सारा आइटम है। और यही आइटम को अगर मैं बैलेंस शीट में डाल दूं, मेरा बैलेंस शीट 100% फॉर श्योर मैच करेगा ही करेगा। तो अभी हम आगे हम और डिस्कस करेंगे, पर पहले बात करते हैं। ऑलमोस्ट हमने कवर कर ही लिया अभी, अब हमारा ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब मैं आपको फाइनल टच दूंगा फिर उसके बाद। 261, हाँ एडिशनल इन्फॉर्मेशन का एक दो पॉइंट है, फटाफट हो जाएगा, टाइम ही नहीं लगेगा उसमें। Minus three forty minus two twenty four, one one seven आ रही है, one seventy four plus ten plus one zero five plus five minus fifty six, two thirty eight, और इधर आएगा नीचे वाला कितना, 35। टोटल भी देख लेते कितना होता है, one one seven plus two thirty eight plus thirty five कितना आया, 390 आया। 390 है टोटल तीनों का मिला के, चेक तो कर ले एक बार सही है कि नहीं है। तो देखो ना 550 था, 550 था ना, और उधर 460 माइनस कर देते हैं एसेट वाला, 340 माइनस कर देते, 280 माइनस कर देते, माइनस थ्री फोर्टी कर दो, माइनस टू एट्टी कर दो, 390 आ रहा है। और वही तो 390 है आपका, देखो मैच हो रहा है नहीं, यानी जो जो सर्कल किया वो हमने छोड़ा वो हमने सारा डाला एडजस्ट करके, तो 390 आ रहा है। यानी अब ये 390 अगर मैं बैलेंस शीट में डाल दूं तो मेरा 100% बैलेंस शीट तो मैच करेगा ही। यानी अब मुझे क्या करना है, ये जो फिगर है 117, 238 और रिटेन अर्निंग मुझे बैलेंस शीट में डालना है। तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा कैपिटल रिजर्व कितना है।
नीचे तो है 117 का कैपिटल रिजर्व है, मैंने 117 लिख दिया। एनसीआई 238 है तो एनसीआई को हम अलग से दिखाते हैं, इक्विटी में दिखाते हैं पर अलग से दिखाते हैं। एनसीआई कितने का दिखाते हैं, 238 दिखा दिया मैंने। और फिर रिटेन अर्निंग कितने का है, यानी खून पसीने का कमाई 35 है ना, तो 35 भी हम दिखा देंगे यहाँ रिटेन अर्निंग के साथ यहाँ दिखा देंगे। क्या बैलेंस शीट हमारा अभी मैच है? अगर हम इन सबको क्लोज कर देंगे ना 100%, मैं कहता हूँ 100% बैलेंस शीट आपका मैच है। यानी अल्टीमेटली आपको करना क्या मैं बता दूं, आपको जो प्रोसेस है वो क्या करना है। सबसे पहले तो आपको ये जानना है सब्सिडरी का शेयर कैपिटल और रिजर्व एंड सरप्लस, उसमें क्या प्री है और क्या पोस्ट है। सब्सिडरी का रिजर्व एंड सरप्लस को आपने प्री पोस्ट में बांट दिया, शेयर कैपिटल तो प्री रहेगा ही आपका। फिर उसको हम क्या करेंगे, प्री वाला जबकि सीआर और एनसीआई में जाता है, पोस्ट वाला रिटेन अर्निंग और एनसीआई में जाएगा, तो उस तरीके से हम बंटवारा कर देंगे between CR, NCI and retain earning, ये बंटवारा कर देंगे। और सीआर में से हम इन्वेस्टमेंट को एडजस्ट कर देंगे और एनसीआई में से इन्वेस्टमेंट को एडजस्ट कर देंगे। मेरा जो पैसा लगा वो सीआर से एडजस्ट हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, क्योंकि मैंने जो हासिल किया उसके बदले मैंने कितना दिया, और एनसीआई का एनसीआई से एडजस्ट हो जाएगा आपका। ये एडजस्ट करके हमें पता चल जाएगा ऑल टुगेदर ये तीन फिगर हमारे पास जो आएंगे ना, ये तीन फिगर, ये तीन फिगर किसको रिप्रेजेंट करेंगे पता है? शेयर कैपिटल सब्सिडरीज के, सब्सिडरीज के अदर इक्विटी यानी reserve and surplus, retain earning वगैरह वगैरह, अदर इक्विटी रिटेन का रिप्रेजेंट करेंगे, और साथ में इन्वेस्टमेंट्स जो मेरा या सब्सिडरी का एनसीआई का इन्वेस्टमेंट है वो सारे इन्वेस्टमेंट को रिप्रेजेंट करेंगे। यानी ये सबको रिप्रेजेंट कर गया। बाकी का जितना, जितना आइटम है सारा का सारा आइटम तो हमने आराम से पहले उतार देंगे। यानी आपको exam में क्या करना है, ये जो बैलेंस शीट दिया हुआ है ना, ये बैलेंस शीट में आपको बस तीन चीजों को छोड़ना है, इन्वेस्टमेंट्स को छोड़ना है, शेयर कैपिटल को छोड़ना है, अदर इक्विटी का फिगर्स को छोड़ना है। इसको छोड़ के बाकी पूरा balance sheet as it is कौन में उतार दो, आप उतार दो पूरा का पूरा। एंड ये तीन को छोड़ दो, ये तीन का बंटवारा करोगे प्री पोस्ट एनसीए में, बंटवारा करके फिर आप डालोगे बैलेंस शीट में, तो आराम से 100% तो मैच हो गई, कोई चांस ही नहीं कि मैच नहीं होगा आपका। इसलिए आपको मैं स्टेप भी लिखा दूंगा कि कैसे आपको बैलेंस शीट बनाना है, वो स्टेप मैं एंड में आपको लिखवा दूंगा, पर फिलहाल आपको इतना तो समझ में आया। चलो ठीक है, एक बार और प्रैक्टिस करके समझ लोगे घर पे, फिर बैठ के खुद ही अकेले में, तो 100% समझ में आ जाएगा। एंड आई रहा अभी भी सारा चीज़, मैंने तो कुछ छोड़ा ही नहीं है, तो सारा चीज़ हमें समझ में आ रहा है। अब हम एक काम करते हैं ना, हम एक बार के लिए क्लोज करते हैं। एडिशनल इन्फॉर्मेशन को तो मैंने अभी तक देखा ही नहीं है, मैं देखूंगा ही नहीं अभी। मैं एक बार इसे क्लोज करता हूं, मैं जानना चाहता हूं कि क्या मेरा बैलेंस शीट वाकई में मैच कर रहा है। मैं तो श्योर हूं 100%, मुझे चेक ही नहीं करना, मैं श्योर हूं, पर आप लोगों के लिए मैं टैली करा रहा हूं अभी। तो यहाँ पर आप देखो 339980 हो रही है, 220, 320, 340 हो रही है, 360, 4580 हो रही है, 72, 102 हो रही है, 228, 80, 308 होगा ये।
टोटल भी कर लेते हैं इसको फटाफट। 980 प्लस 340 प्लस 580, मेरा 100% बैलेंस शीट अभी बना नहीं है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन मुझे चेक करना है। मैं एक बार इसको मैच करा के दिखा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर अगर मैच हो गया ना आगे कोई टेंशन ही नहीं है, है ना। फिर 100 2 308 2310 हो रहा है, इधर भी देख लेते हैं, 600 180 117 238 195 100 600 700 800 80 हो गया। 100% मैच करेगा, टेंशन नहीं मत लो। 780 117 238 195 880 100 2310। देख लो आप, 2310 इधर भी है और 2310 इधर भी है। मैंने कहा था ना बैलेंस शीट मैच ही करेगा, कुछ नहीं करना। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, पूरा बैलेंस शीट बना देना, assets, property, plant and equipment, inventory, ये सब सारे एज इट इज दिखा देना। क्या क्या छोड़ना, इन्वेस्टमेंट छोड़ना, और सब, अ, इक्विटी एंड लाइबिलिटी की तरफ में शेयर कैपिटल का तो सब कुछ दिखा देना। ध्यान रहे इक्विटी एंड लाइबिलिटी में पेरेंट कंपनी का शेयर कैपिटल रिजर्व सब कुछ एज इट इज जाएगा पेरेंट का। सब्सिडरी का share capital and other equity को हम बंटवारा करेंगे बिटवीन प्री पोस्ट एनसीआई, यानी between CR, NCI and retain earning, उसको बंटवारा करके हम एडजस्ट करके फिर डालेंगे, और वो डालेंगे तो 100% मैच तो होगा ही। हम मैच पता है कब नहीं होगा, जब आईसीए जो आपको क्वेश्चन देगा ना वो क्वेश्चन का बैलेंस शीट अगर मैच नहीं होगा तो आपका मैच नहीं होगा, और ऐसा तो हो ही नहीं सकता, तो ऐसा सिचुएशन में मैच करेगा हमारा। तो डेट मीन्स हमारा एक बार का बैलेंस शीट तो मैच हो गया। अब मैं इसको मिटा दे रहा हूँ क्योंकि मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन को भी चेक करूंगा ना, मैं इसे मिटा दे रहा हूँ एक बार यहाँ पर। इतना तक तो आपको समझ में आई। मैं बता दूं एक बार ये क्वेश्चन पूरा समझ में आ जाए ना, फिर ये टाइम ही नहीं लेता क्वेश्चन सॉल्व करने में। मुझे तो 10 मिनट लगता है सॉल्व करने में, क्योंकि मैंने पूरा समझा हुआ अच्छे से। आपको अभी जैसे हम टाइम दे रहे हैं, हमने अभी तक अराउंड 50 मिनट्स दे दिए और 5 टू 10 मिनट्स हम देंगे, तो हाँ 1 घंटा लगेगा। पहले शुरुआत में टाइम देना पड़ेगा, एक बार आपने शुरुआत में अच्छे से टाइम दे दिया, बाद में exam में टाइम बिल्कुल भी नहीं देना पड़ेगा। लेकिन हाँ अभी टाइम नहीं दोगे ना तो exam में टाइम भी देना पड़ेगा और exam में सॉल्यूशन भी करेक्ट नहीं होगा, तो टाइम भी गया, मार्क्स भी गया, रिजल्ट भी फिर खराब होने का चांसेस रहेगा, है ना। तो इसलिए घर पे बैठे बैठे टाइम दे दो, जितना हो सके उतना ज़्यादा टाइम दे दो आप अभी, ताकि exam में ऐसा प्रॉब्लम ना आए आपका। तो चलिए अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम चेक कर सकते हैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन। ये इन्फॉर्मेशन तो हमने सल्टाई दिया पूरा, इन्होंने बोली दिया नॉट सीजनल इन नेचर है, नहीं बोलते तो भी हम मानते हैं नॉट सीजनल है अगर कोई इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडेड नहीं है। It can be assumed that profits are earned evenly throughout the year, हमने भी एज्यूम किया था ना इवनली, 12 महीना में बराबर बराबर कमाया गया था कि हमने 6-6 महीना का हिसाब से बंटवारा किया था। थर्ड वाला पॉइंट तो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, यानी आपको पता है सिर्फ पॉइंट नंबर 4 एंड पॉइंट नंबर 5 आपको करना है इसमें एडजस्ट, इसके अलावा और कुछ नहीं करना आपको। ये सारा हम एडजस्ट करेंगे, मैं ये मिटा रहा हूँ एक बार।
सबसे पहले पॉइंट नंबर फोर को एडजस्ट करते हैं। Rupees ten lakh included in the inventory figure of S limited is inventory which has been purchase from S S limited at cost plus twenty five percent. यहां पर ध्यान से जरा सुनो क्या हुआ, टेन लाख किसका फिगर में, एस लिमिटेड का, एस लिमिटेड के पास है टेन लाख एस लिमिटेड ने इन्वेंट्री खरीदा, जो किससे खरीदा गया था, एस एस लिमिटेड से, और एस एस लिमिटेड ने कॉस्ट में ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट जोड़ा था, यानी एस लिमिटेड का पॉइंट नंबर फोर, हाँ एस लिमिटेड का परचेज प्राइस क्या है, ऑब्वियसली टेन लाख है क्योंकि एस लिमिटेड का इन्वेंट्री टेन लाख का दिखा रहा है, एस लिमिटेड का परचेज प्राइस टेन लाख है, और वही एस एस लिमिटेड का सेलिंग प्राइस कितना होगा तब, ऑब्वियसली टेन लाख है। एस एस लिमिटेड का सेलिंग प्राइस जो है ना वो टेन लाख है, ये आपको ध्यान में रखना है। और S S limited selling cost पे कितना प्रॉफिट जोड़ता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट जोड़ता है, यानी ये जो है ये हंड्रेड ट्वेंटी फाइव परसेंट है, क्योंकि कॉस्ट हंड्रेड परसेंट और ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट, अगर टेन लाख हंड्रेड ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा, यानी आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर एट लाख का कॉस्ट है और टू लाख का प्रॉफिट है। कैसे किया, टेन लाख डिवाइडेड वन ट्वेंटी फाइव परसेंट कर दिया, क्योंकि टेन लाख इज वन ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट कितना हुआ, हंड्रेड परसेंट आपका ये हो गया और ट्वेंटी फाइव परसेंट ये हो गया। हंड्रेड परसेंट होता है एट लाख है ना, और एट लाख आपका कॉस्ट है और ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है टू लाख, और टू लाख आपका क्या प्रॉफिट है। यानी प्रॉफिट अर्न किसने किया था, जिसने बेचा उसी ने किया, एसएस ने। कितने का, टू लाख का प्रॉफिट अर्न किया एसएस ने। तो जब एसएस ने प्रॉफिट अर्न किया टू लाख का, तो उस टाइम में एसएस ने प्रॉफिट दो लाख का दिखाया था। अब जबकि हम क्या कर रहे हैं, हम तो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हैं, और जब आप कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओगे विद इन द ग्रुप अगर कोई परचेज सेल हुआ है, विद इन द ग्रुप अगर कोई परचेज सेल हुआ है और वो अभी तक बाहर में किसी को बेचा नहीं गया, यानी मान लो ग्रुप के ही अंदर परचेस है, ग्रुप के अंदर ही सेल है और वो अभी तक बाहर गया नहीं, तो मानेंगे कि ये तो विद इन द ग्रुप बेचा गया है, ये तो अनरियलाइज प्रॉफिट है। ये क्या है, अनरियलाइज प्रॉफिट है। तो unrealised profit should be eliminated from consolidated balance sheet, क्योंकि एसएस ने बेचा एस को, पर एस ने अभी तक बाहर में किसी को बेचा नहीं है, यानी एसएस कौन है, घर का आदमी, ग्रुप का आदमी है, एस भी कौन है, ग्रुप का आदमी है, तो आपस में बेच के आप प्रॉफिट को दिखाओगे ये तो गलत हो जाएगा ना। ऐसे होगा तब तो कोई भी कंपनी प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए पता है अपने ग्रुप के मेंबर उसको बेच देगा कुछ टाइम के लिए, तो गलत हो जाएगा। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, प्रॉफिट्स को एलिमिनेट करना चाहिए। तो यहां पर देखो एसएस का जब प्रॉफिट हुआ था दो लाख का, एसएस में सिक्सटी परसेंट पेरेंट का है, हमने पहले हिसाब किया था एकदम स्टार्टिंग में, एसएस में सिक्सटी परसेंट पेरेंट का है और फोर्टी परसेंट जो है।
एनसीआई का है ना। तो पेरेंट के खाते में प्रॉफिट कितना गया था, 1.2 लाख का प्रॉफिट गया था। एनसीआई के खाते में 1.8 लाख का प्रॉफिट गया था। अब ये प्रॉफिट को हम क्या करेंगे, टू बी रिवर्स, ये प्रॉफिट को हमें रिवर्स करना होगा, इसे भी हमें रिवर्स करना होगा, यानी हम प्रॉफिट को एलिमिनेट करेंगे। अब हम इन्वेंट्री को कॉस्ट में दिखाएंगे, यानी हम ये 10 लाख का जो इन्वेंट्री दिख रहा था ना, ये 8 लाख में दिखना चाहिए, क्योंकि अनरियलाइज्ड प्रॉफिट को हम एलिमिनेट करेंगे। इसलिए जबकि 10 लाख का इन्वेंट्री दिख रहा था एस लिमिटेड के बुक्स में, वो रियल में 8 लाख का इन्वेंट्री है, क्योंकि 2 लाख का तो प्रॉफिट जुड़ा हुआ था। तो ये 2 लाख का इन्वेंट्री हम कम करेंगे और उसके अकॉर्डिंगली प्रॉफिट भी कम करेंगे। अब अल्टीमेटली हमें क्या करना है, मैं आपको ये बता देता हूँ। इन्वेंट्री जो आपका है ना, मैं इसके लिए अलग पेन लेता हूँ, ये हाँ, इन्वेंट्री आपका जो है ये 2 से कम हो जाएगा, इन्वेंट्री 2 से कम हो जाएगा आपका। साथ ही साथ अगर इन्वेंट्री मेरा 2 से कम होगा तो इसमें 1.2 किसका खाता से कम होगा, पेरेंट के खाते से, है ना, और 0.8 किसके खाते से कम होगा, एनसीआई के खाते से। जबकि ये बोला गया कि लास्ट डेट का ही होगा, क्लोजिंग का ही होगा, नियरेस्ट में बेचा होगा, यहाँ पर बोला नहीं है, तो ऑब्वियस सब आते ज्यादा दिन तक थोड़े ना इन्वेंट्री टिकते हैं। हम ये मानेंगे 1 अक्टूबर के बाद विद इन 6 मंथ्स, यानी करंट 6 मंथ्स में बेचा गया है, यानी ऐसा इन्फॉर्मेशन जब भी दे आप इसे पोस्ट ही मानोगे, क्योंकि मैं ये मानोगे ना कि 31 मार्च के आसपास ही पास में कहीं बेचा होगा, तो ये पूरा का पूरा हम पोस्ट मान लेंगे, तो ये पोस्ट प्रॉफिट में एडजस्ट होगा आपका। यानी 2 लाख का जो आपका इन्वेंट्री कम हुआ, ये 2 लाख का 1.2 आपका कहाँ पोस्ट, यानी माइनस 1.2 रिटेन अर्निंग से कम हो जाएगा, और एनसीए में तो प्री पोस्ट करते नहीं, तो यहाँ पर माइनस पॉइंट एट हमने कम कर दिया। यानी हमने एसएस लिमिटेड का जो 2 लाख का अनरियलाइज्ड प्रॉफिट था इन्वेंट्री को कम किया, और एसएस लिमिटेड में पहले जिसने प्रॉफिट बुक किया था पेरेंट और एनसीए ने सिक्सटी टू फोर्टी के रेशियो में, तो सिक्सटी टू फोर्टी के रेशियो में हमने एडजस्ट कर दिया। अल्टीमेटली आप देख सकते हो यहाँ पर इन दोनों का मिला के 2 आपका इक्विटी एंड लायबिलिटी से कम हो गया और इन्वेंट्री दैट इज एसेट से आपका 2 कम हो गया। तो अभी भी मेरा बैलेंस शीट मैच कर रहा है, यानी ईच एंड एवरी ट्रांजेक्शन में मैं डबल इफेक्ट दूंगा, मेरा बैलेंस शीट मैच करेगा। तो यानी आप बोल सकते हो कि क्या हमने पॉइंट नंबर 4 कवर कर लिया? यस, हमने पॉइंट नंबर 4 कवर कर लिया है और हमारा बैलेंस शीट पूरा मैच भी हो गया। अभी भी बैलेंस शीट आपका पूरा मैच है। अब हम पॉइंट नंबर 5 को सिर्फ डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन खत्म हो जाएगा आपका। चलिए शुरू करते हैं। The parent company has adopted an accounting policy to measure non-controlling interest at fair value. ये सबसे इंपॉर्टेंट है, non-controlling interest at fair value, that is quoted market price, applying Ind AS 103. Assume market price of S Limited and SS Limited are the same as respective face value on the date of acquisition. चलो इसके बारे में समझेंगे। मतलब हमने अभी तक जो एनसीआई दिखाया है ना, हमने अभी तक जो एनसीआई दिखाया है, ये एनसीआई पूरा का पूरा क्या पता है, ये NCI proportionate net asset method से निकाला हुआ है, क्योंकि जो आपका एसेट्स था, जो आपका रिजर्व एंड सरप्लस था, उसको प्रोपोर्शनेटली हमने एनसीआई को दिया। क्योंकि आप देख सकते हो ना, जितना भी चीज हमने बांटा वो प्रोपोर्शनेटली तो बांटा, हमने एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर ही नहीं किया। और मैंने जो बेसिक क्वेश्चंस आपको कराया था, जहां पर मैंने बताया था partial goodwill method, full goodwill method, मैंने आपको बताया था। पार्शियल गुडविल मेथड में हम एनसीआई को प्रोपोर्शनेटली नेट एसेट्स मेथड के बेसिस में हम मेजर करते हैं, और फुल गुडविल मेथड में हम एनसीआई को एट फेयर वैल्यू मेजर करते हैं। एग्रीड? तो यहां पर देखो ये क्या हो गया, पार्शियल गुडविल मेथड हो गया। तो पार्शियल गुडविल मेथड के हिसाब से हमने एनसीआई को प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड से हमने किया। अगर मान लो exam में क्वेश्चन आएगा कि आपको एनसीआई को मेजर करना है प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड, आपका क्वेश्चन खत्म है। आपको क्या करना है, सारे एसेट्स को क्लोज करना है, सारे इक्विटी एंड लायबिलिटी को क्लोज करना है, आपका बैलेंस शीट रेडी। यानी आप पूछोगे अगर NCI to be measure at proportionate net asset method होता तो क्या हमारा क्वेश्चन यही खत्म होता है सॉल्यूशन? यस, हमारा सॉल्यूशन खत्म होता है, हम बस ये सारे फिगर्स को क्लोज कर देंगे, बात खत्म। लेकिन हमें क्या करना अभी एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करना है, इसलिए हमें एक और एडजस्टमेंट यहां पर करना होगा। हमें सबसे पहले तो ये डिटरमाइन करना पड़ेगा कि फेयर वैल्यू है क्या, है ना। पॉइंट नंबर फाइव का तब हम डिस्कस करते हैं, that is non controlling interest. हमें फेयर वैल्यू में मेजर करना है ना, एनसीआई एट फेयर वैल्यू क्या होगा। लेकिन हम क्या करते हैं, हम पहले ये जानते हैं कि NCI at proportionate net assets method क्या था, यानी नेट एसेट्स मेथड से प्रोपोर्शनेटली एनसीआई क्या आ रहा था। आपको ये ध्यान पे रखना है कि जो एनसीआई हम फेयर वैल्यू में मेजर करते हैं या फिर प्रोपोर्शनेट नेट एसेट में मेथड मेजर करते हैं, हमारे पास दो ऑप्शन है मेजर करने का। ये मेजर ऐसा नहीं कि हम कभी भी कोई भी टाइम में मेजर कर लेंगे कि फेयर वैल्यू मन किया फेयर वैल्यू ले लिया, प्रोपोर्शनेटली मन किया प्रोपोर्शनेटली ले लिया, बिल्कुल भी नहीं ऐसा। आपको बिजनेस यानी जिस दिन बिजनेस कॉम्बिनेशन होगा, डेट मीन जिस दिन एक्विजिशन डेट, एक्विजिशन डेट में आप एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर कर सकते हो। ध्यान रहे ऐसे भी ind as 103 एक्विजिशन डेट के बारे में ही बात करते हैं, यानी हम एनसीआई को क्या प्रोपोर्शनेट नेट एसेट्स मेथड में मेजर करें या फिर हम उसे फेयर वैल्यू में मेजर करें, ये हम कब डिसाइड करेंगे, एक्विजिशन डेट में। और एक बार एक्विजिशन डेट में अगर आपने प्रोपोर्शनेटली मेजर किया, आगे जाके आप प्रोपोर्शनेटली ही मेजर करोगे। अगर एक बार आपने एक्विजिशन डेट में फेयर वैल्यू में मेजर किया एनसीआई को, फिर आगे जाके ऐसा नहीं कि फेयर वैल्यू में मेजर करना है, यानी एक्विजिशन डेट को आपने क्या किया, फेयर वैल्यू में एक्विजिशन डेट पे मेजर कर लिया, फिर आगे जाके फ्यूचर में जैसे जैसे कमाई होगा ना कंपनी का, तो जो एनसीआई का प्रोपोर्शनेटली जो आएगा वैल्यू वो उसमें ऐड होते जाएगा, जो पुराना फेयर वैल्यू है। यानी अल्टीमेटली कहने का मतलब यही है कि एक्विजिशन डेट पे आपके पास दो चॉइस है, either proportionate net asset method या फिर फेयर वैल्यू। आप जो भी लो आपके ऊपर है। उसके बाद फर्दर फ्यूचर में जो भी कमाई होगा उसका प्रोपोर्शनेट हिस्सा ही एनसीआई में जोड़ते जाएगा, आपको बस ये समझना है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे कि एक्विजिशन डेट पे, एक्विजिशन डेट पे एनसीआई का क्या वैल्यू था प्रोपोर्शनेट के हिसाब से और फेयर वैल्यू के हिसाब से क्या होना चाहिए। हम सबसे पहले ये निकालेंगे एक्विजिशन डेट।
NCI proportionate net asset method से क्या है, ठीक है, पहले हम ये जानेंगे, क्योंकि अभी हमने जो एनसीआई निकाला था, हमने जो एनसीआई दिखा हुआ है वो टोटल consolidation डेट तक का, जहां पर पोस्ट एनसीआई भी है, प्री एनसीआई भी है। हमें एक्विजिशन डेट का एनसीआई जानना है, क्योंकि एक्विजिशन डेट में हम एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करना चाहते हैं। तो चलिए ठीक है, हम देखते हैं। यहाँ पर आप देखो कहाँ गया, हमने बंटवारा किया था ना, हाँ ये हमने बंटवारा यहाँ पर किया था। आप देख सकते हो ये आपका जो प्री है, यानी यहाँ मिड में हम बोल सकते हैं, मिड में क्या ये एक्विजिशन डेट है, ऑब्वियस सब बात है ना, ये प्री है, इधर वाला ये सारे एक्विजिशन डेट तक के हैं और ये सारे क्या हैं, पोस्ट एक्विजिशन है। यानी आप यहाँ पर कह सकते हो कि एक्विजिशन डेट एनसीआई कितना है, 174 है, up to acquisition date NCI कितना है, 174 है एसएस लिमिटेड का। हम लिख देंगे NCI up to acquisition date 174 था ना, 174 क्लियर, 174। और उसके बाद ये वाला ध्यान रहे, ये पोस्ट है क्योंकि पोस्ट एनसीआई है, ये एक्विजिशन डेट के बाद का एनसीआई है 10, आपको ये ध्यान पे रखना है। ये 174 इसलिए मैंने सिर्फ लिया, वो 10 नहीं लिया मैंने। फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें एस लिमिटेड में, एस लिमिटेड में ये आपका क्या है, ये अब एक्विजिशन डेट एनसीआई है, और ये वाला ध्यान रहे पोस्ट एनसीआई है, है ना। यानी हम कहेंगे प्री पोस्ट के बीच में तो आपका एक्विजिशन डेट होते हैं, क्योंकि प्री है, प्री हो गया ना ये, तो एक्विजिशन डेट एनसीआई कितना 105 ही है, और बाकी ये जो ट्वेंटी जो 5 है ये, ये आपका पोस्ट एनसीआई, आपको ये ध्यान पे रखना है। यानी हम कह सकते हैं यहाँ पर एस लिमिटेड में NCI up to acquisition date कितना है, क्या था भूल गया मैं, फिर से देखना पड़ेगा, हंड्रेड फाइव, हंड्रेड फाइव आपका है, है ना। एक काम कर सकते हैं, हम ऐसे लिख सकते हैं, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अप टू एक्विजिशन डेट, और एक और कॉलम बनाते हैं, ये हम यहाँ पर लिख देंगे पोस्ट एनसीआई। तो आप देख सकते हो 174 आपका था ना पहले, पोस्ट एनसीआई में क्या है 10 था पोस्ट एनसीआई एक्विजिशन डेट के बाद का, और 105 तो हमने लिया, ये 5 आपका, ये 5 आपका पोस्ट है, 10 और 5 ना। तो अब हम ऐसे कह सकते हैं ये 10 आपका है और ये 5 आपका यहाँ पर है।
10 और 5, है ना। अब इसके बाद आप देख सकते हो ये सारे फिगर ही आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जो हमने एनसीआई मेजर किया था, 174, 10, 105 और 5। आप देख सकते हो यहाँ पर भी क्या है 174, 10, 105 और 5, ये सारे मिल गए हमें। और आप बताओ इन्वेस्टमेंट आपने कब किया होगा? ऑब्वियसली इन्वेस्टमेंट हम कब करते हैं? ये जो हमने इन्वेस्टमेंट किया 56 का, ऑब्वियसली कब क्या होगा? एक्विजिशन डेट पे तो हम पैसा लगाते हैं, तो हम बोलते हैं less minus acquisition date investment of NCI 56, यहाँ पर हमने किया और यहाँ पर तो कुछ है नहीं। अल्टीमेटली कितना आ रहा है? 174 प्लस 105 माइनस 56, यानी ये 223 आ रहा है और ये कितना है? 15 है। तो आप देख सकते हो 223 और 15 कितना होता है, ये दोनों मिला के 238 होता है ना। Exam में इतना लिखना नहीं है, मैं अभी आपको समझा देना ताकि आपका क्लैरिटी आ जाए एक बार। 238 आपका एनसीआई आ रहा है और आप यहाँ पर देखो ये रहा 238 आपका है, यानी इसमें हमें पता चल गया कि प्री एनसीआई जो है वो 223 है और पोस्ट कितना है 15 है। वही ये रहा, ये वाला एक पोस्ट है, ये वाला पोस्ट था और ये वाला 5 पोस्ट था, बाकी सारे तो ये प्री थे, है ना, ये भी प्री था और ये आपका प्री में ही तो इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये प्री हो गया। तो हमने अभी यहाँ पर क्या किया, जबकि हमें फेयर वैल्यू निकालना, हमने प्रोपोर्शनेट मेथड के हिसाब से हमने ये जाना कि क्या आपका एक्विजिशन डेट एनसीआई है। हमने पता कि एक्विजिशन डेट एनसीआई हमारा 223 है। मैं इसको मिटा देना, उसका काम नहीं है। ये हमारा हो गया एक्विजिशन डेट नेट एनसीआई और ये हमारा क्या हो गया पोस्ट एनसीआई। क्लियर। अब हम क्या करेंगे, अब हम निकालेंगे acquisition date fair value of NCI and post NCI. यहां पर भी लिख देता हूं एंड पोस्ट एनसीआई। अब यहां पर हम क्या करेंगे, अप टू एक्विजिशन डेट और ये पोस्ट एनसीआई। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, एस एस लिमिटेड और एस लिमिटेड का दोनों का हमें जानना है एनसीआई क्या है।
ध्यान रहिए हमें फेयर वैल्यू में मेजर करना है, है ना। यहाँ पर भी अप टू एक्विजिशन डेट हमें फेयर वैल्यू में मेजर करना है, ये आपको ध्यान देना। फेयर वैल्यू मेजर करेंगे, कैसे करेंगे हमें तो पता होना पड़ेगा कि फेयर वैल्यू क्या है। तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन ने क्या लिखा हुआ है, the parent company has adopted an accounting policy to measure non controlling interest at fair value, ये बोला अप्लाइंग ind as 103। अब अल्टीमेटली इंपॉर्टेंट लाइन कौन सा है आपको ये जानना है। इंपॉर्टेंट लाइन तो ये है, assume market prices of S Limited and SS Limited are the same as respective face value. Face value मतलब क्या, जो शेयर कैपिटल का फेस वैल्यू होता है ना, वो फेस वैल्यू। यानी इनका कहने का मतलब ये है, आप ये कह सकते हो, नोट यहां पर नीचे लिखता हूं, एक्विजिशन डेट, ध्यान रहे फेयर वैल्यू हम हमेशा एक्विजिशन डेट पे निकालते हैं। Acquisition date fair value of NCI is the face value of shares, is the face value of share capital. यानी जो face value of share capital होगा वही आपका फेयर वैल्यू ऑफ एनसीआई है, ये ध्यान पे रखना। फेयर वैल्यू ऑफ एनसीआई क्या है, जो फेस वैल्यू है। वापस से रिपीट कर रहा हूँ, ये लाइन थोड़ा सा क्रिटिकल है, समझ में कम आता है स्टूडेंट्स को। एज्यूम मार्केट प्राइस जो है एस लिमिटेड एस लिमिटेड, यानी मार्केट प्राइस यानी फेयर वैल्यू जो दोनों का बताया गया बोला same as respective face value है, यानी फेस वैल्यू को आप फेयर वैल्यू मान लोगे। तो चलो ठीक है, हम फेस वैल्यू को फेयर वैल्यू मान लेंगे। कैसे मानेंगे हम, यहाँ पर देखो आप, अगर मैं एस एस लिमिटेड का बात करूं, एस एस लिमिटेड का फेस वैल्यू कितना है, 320 है ना, ये तो फेस वैल्यू है। ध्यान रहे ये शेयर कैपिटल का फेस वैल्यू तो होता है जो रुपीज टेन पर शेयर, ये तो फेस वैल्यू हो गया, फेस वैल्यू है, और ये भी क्या है, फेस वैल्यू ही है सारे। तो आप बताओ क्या 320 पूरा का पूरा एनसीआई में डाल दे? नहीं रहे, इसका 40%, क्योंकि एसएस लिमिटेड में एनसीआई का कितना है, 40% हक है, और इसमें कितना है, 20% का हक है एनसीआई का। तो हम ये कहेंगे 40% ऑफ 320 जो फेस वैल्यू है, it is the fair value of NCI on acquisition date. यानी हम यहां पर कह सकते हैं fair value is equal to face value of NCI. क्या है, face value of NCI on acquisition date, क्योंकि हम एक्विजिशन डेट पे ही फेयर वैल्यू मेजर करते हैं। फेस वैल्यू क्या हो गया, 40% देयरफॉर ऑफ एनसीआई कितना है, 320, कितना आएगा, थर्टी सिक्सटी वन, वन ट्वेंटी एट हो रहा है ना, ये 128 आ जाएगा आपका यहाँ पर। उधर का पोस्ट का हम बाद में बात करेंगे। 128 आ रहा है आपका फेयर वैल्यू ऑफ एनसीआई, और एस लिमिटेड के केस में भी हम बात करेंगे।
फेयर वैल्यू क्या होगा, फेस वैल्यू ना of NCI on acquisition date, यानी 20% है ना एस लिमिटेड में, तो एनसीआई का 20% ही है, 20% ऑफ क्या है 400, यानी आप कह सकते हो कितना हुआ 80। तो डेट मीन्स आपको पता चल गया कि ये 128 और ये 80 जो है ये आपका क्या है, fair value of NCI which is face value of NCI. अब पोस्ट एनसीआई में क्या हो, पोस्ट में हम फेयर वैल्यू नहीं करते, पोस्ट में जो कमाया सो कमाया। अब एक्विजिशन डेट के बाद जो कमाया उसका प्रोपोर्शनेटली एनसीआई इनको पोस्ट का मिल जाएगा, तो पोस्ट का एनसीआई तो ये सेम ही होगा, 10 और 5 ही होगा जो कमाया गया। हमने एक्विजिशन डेट यहाँ पर हमने क्या लिया, ये प्रोपोर्शनेट लिया, ये हमने क्या लिया, ये प्रोपोर्शनेट लिया, ठीक है, एक्विजिशन डेट पे। पर यहाँ पर ये वाला क्या, ये फेयर वैल्यू है, ये वाला भी क्या है, ये फेयर वैल्यू है, ध्यान रहे, ठीक है, यही फर्क है। बाकी ये जो 10 और 5 है ये वही रहेगा, यहाँ पर 10 रहेगा और यहाँ पर 5 रहेगा, है ना। और साथ ही साथ, साथ ही साथ आपको एक और चीज बता देता हूँ, minus investment by NCI, NCI ने इन्वेस्टमेंट किया था ना, कितने का एनसीआई ने तो इन्वेस्टमेंट वही किया जो 56 का था, ये इन्वेस्टमेंट किया इसने, यानी इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा, 56 का इन्वेस्टमेंट हो गया। तो अल्टीमेटली आप देख सकते हो हमने एनसीआई को यहाँ पर क्या किया, फेयर वैल्यू में लिया हमने, और यहाँ पर एनसीआई क्या चीज में आया आपका, प्रोपोर्शनेट मेथड से आया। इतना लंबा मैंने करा, exam में जरूरत ही नहीं पड़ेगा, मैं शॉर्टकट बता दूंगा, पर पहले ये समझ लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर आप देखो 120 और 80 कितना हो रहा है टोटल आपका, 128 प्लस 80 माइनस 56, यानी ये 152 हो रहा है, सही है ना। 208 माइनस 56, 152 हो रहा है, और ये आएगा आपका 15, है ना। तो डेट मीन्स हमने देखो ना, हमने 223 निकाला क्या, एक्विजिशन डेट एनसीआई 223 हमने निकाला प्रोपोर्शनेट के हिसाब से, पर फेयर वैल्यू के हिसाब से कितना होना चाहिए, 152 होना चाहिए। तो अब हम यहाँ पर लिखेंगे since fair value of NCI at acquisition date equals 152, but proportionate value of NCI at acquisition date equal कितना आ रहा है, 223 आ रहा है।
तो डिफरेंस क्या है, डिफरेंस विल बी एडजस्टेड, क्योंकि ये एक्विजिशन डेट का हम एडजस्टमेंट कर रहे हैं, will be adjusted with capital reserve, क्योंकि एक्विजिशन डेट पे कर रहे हैं ना, इसलिए कैपिटल रिजर्व से एडजस्ट होगा, और अगर गुडविल है तो गुडविल से होगा, यानी गेन ऑन बार्गेन परचेस या फिर गुडविल, इन दोनों में से एडजस्ट होगा। कितना होगा, 152 माइनस 223, 71, है ना, ये एडजस्ट होगा। तो अब ये 71 का हम क्या करेंगे, एडजस्टमेंट कर देंगे हम कहाँ पर, अपने बैलेंस शीट पे। तो 71 में आपको बता दूँ एनसीआई जो है वो कम हो जाएगा 71, और गुडविल से एडजस्ट करेंगे या सीआर से एडजस्ट करेंगे, तो जबकि यहाँ पर तो गुडविल आया नहीं, यहाँ पर तो सीआर ही आया था, तो सीआर में हम क्या करेंगे 71 प्लस कर देंगे, यानी एनसीआई हमने 71 से घटाया था और सीआर हमने 71 से बढ़ा दिया। आपको याद होगा जब मैंने पहले भी आपको कराया था तो हम जब छोटे-छोटे क्वेश्चंस कर रहे थे वहां पर हमने अगर फेयर वैल्यू ऑफ एनसीआई में मेजर किया तो जिसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट जो भी जाता था वो गुडविल में जाता था, क्योंकि वहां पर गुडविल निकल रहा था, पर यहाँ पर गुडविल नहीं निकल रहा, यहाँ पर सीआर निकल रहा आपका, तो हमने क्या किया सीआर से एडजस्ट कर दिया क्योंकि गुडविल है ही नहीं, तो capital reserve that is gain on bargain purchase हमने एडजस्ट किया, तो हमने क्या किया 71 से एनसीआई गिराया और 71 से सीआर को बढ़ाया। इस तरीके से हमारा अब ये बैलेंस शीट मैच हो रहा है, हमने यहाँ पर ऐसे कर लिया। अब आप बोलोगे कि सर क्या हमें इतना लंबा चौड़ा ये लिखना चाहिए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ये तो अंडरस्टैंडिंग पर्पस था। एग्जाम पर्पस के लिए आप क्या करोगे, सिंपल करोगे। एग्जाम पर्पस के लिए तो पहले सबसे पहले कैलकुलेटर में निकालोगे आप, आपको जरूरत नहीं इतना माथा बच्ची करने का, आप सीधा स्ट्रेट अवे कैलकुलेटर में निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हो, पुराना टेबल देखना, पुराना टेबल आप ऐसे देखना। अब ये चेक करना कि यहाँ पर देखो ये 174 आ रहा है, है ना, एक्विजिशन डेट में एनसीआई कितने गए, ये 174 का है, लेकिन हमें इसकी जगह पे, हमें इसकी जगह पे क्या फेयर वैल्यू अगर हम बात करिए तो प्रोपोर्शनेट से निकाला हमने, ये हमने 174 प्रोपोर्शनेट से निकाला, पर फेयर वैल्यू के हिसाब से क्या होना चाहिए, फेस वैल्यू ऑफ एनसीआई। और ये एसएस लिमिटेड का कर रहे थे ना, एसएस लिमिटेड का कितना है, 320 का 40% कितना होता है, 128, ये आपका 128 होगा। और इधर भी अगर हम बात करें, चलो इसका डिफरेंस कितना आया फिर, 38, 48, 58, 68, 74, यानी 46 का डिफरेंस आया है ना, यहाँ पर 46 का डिफरेंस आ गया, आप देख सकते हो। क्लियर। फिर वापस नेक्स्ट वाले में, नेक्स्ट वाले में आप देखोगे एक्विजिशन डेट एनसी आपने ये तो प्रोपोर्शनेट निकाला है ना, फेयर वैल्यू से कितना होगा, 400 का 20% यानी 80, 80 हुआ, यानी डिफरेंस कितना आएगा, 80 और 105 का डिफरेंस कितना होता है, 25।
25 का डिफरेंस है। ये दो तो करना है हमें, मतलब मैंने इतना लंबा चौड़ा तो बस एक्सप्लेनेशन के लिए आपको समझाया, आपको ये समझना है एक्विजिशन डेट एसएस लिमिटेड की केस में एक्विजिशन डेट एनसीआई है प्रोपोर्शनेटली 174, पर फेयर वैल्यू के हिसाब से 128 होना चाहिए, यानी हम 46 का डिफरेंस को हमें एडजस्ट करना है, 46 से हमें एनसीआई कम करना है क्योंकि हम फेयर वैल्यू में मेजर कर रहे हैं, 46 से एनसीआई कम करेंगे। और दूसरा यहाँ पर भी, यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, 105 हमें प्रोपोर्शनेट के हिसाब से मिल रहा है, पर फेयर वैल्यू के हिसाब से तो हम 80 लेंगे क्योंकि फेस वैल्यू लेना है हमें, यानी 25 का डिफरेंस आ रहा है, यानी 25 से एनसीआई कम करना है, यानी एक बार 46 से एनसीआई कम करना है और एक बार 25 से एनसीआई कम करना है, टोटल कितना कम करना है, 56 60 से 71, यानी टोटल एनसीआई को 71 से कम करना है, वही हमने किया, 71 से हमने एनसीआई कम किया ना, देख सकते हो आप 71 से एनसीआई हमने कम किया, यहाँ पर प्लस 71 किया, यहाँ पर माइनस 71 किया, ये क्या है एनसीआई एडजस्टमेंट, बस बात खत्म, इतना हमने किया, खत्म क्लियरली। अब आगे मैं ये क्लोज कर देता हूँ, ये बैलेंस शीट हमारा बन गया। इसके बाद मैं क्या करूँगा, एक बार तो आपको ये रिवीजन करा दूँगा एंड कोशिश करूँगा कि एक और वीडियो बनाऊँ, मैं श्योर नहीं हूँ पर मैं ट्राई करूँगा कि एक और वीडियो मैं बनाऊँ जहाँ पर 15 मिनट या 20 मिनट के अंदर मैं पूरा क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा, और ताकि आप exam में भी उस तरीके से फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। लेकिन उसके पहले आपको इस तरीके से करना बहुत जरूरी है ताकि आपका अंडरस्टैंडिंग पूरा क्लियर हो जाए, ताकि क्वेश्चन ये नहीं आए इसकी तरह का दूसरा क्वेश्चन भी है तो आप आराम से मैनेज कर सको आप। तो चलिए अब हम क्लोज करते हैं एक एक करके। 980, यहाँ पर 220, 320, 318 आएगा ना, सॉरी 340 था ना, 338 आएगा। फिर नेक्स्ट 260, 360, 460, 560, 480, 580 आएगा। और बिल्स रिसीवेबल में कुछ एडजस्टमेंट करना है, मैं बता देता हूँ क्या करना है, वो चलो कर ही लेते हैं फटाफट। यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, बिल्स पेएबल जो है ना, या बिल्स पेएबल देख सकते हो, 70 का बिल्स पेएबल है, 70 का बिल्स पेएबल है किसको, एस लिमिटेड को पेएबल है, लेकिन किसको पेएबल, पी को पेएबल है, यानी 70 रुपीज एस पे करेगा, किसको पे करेगा, पी को करेगा, यानी एस को मिलना, एस को देना है और पी को मिलना है, म्यूचुअल हो गया ना। और अभी तो हम कौन सा बना रहे तो भाई भाई है, यहां पर समझो एस को देना है, पी को मिलना है, यानी पी का यहां पर जो बिल्स रिसीवेबल है ना पी का, इसमें ये एडजस्ट होना चाहिए 72 में, यानी 72 से ये 70 कट जाएगा, क्योंकि पी बोल रहे हैं ना मुझे 72 मिल रहे हैं, इसमें से 70, इसमें से 70 एस से मिलना है, समझ में आया? 70 एस से मिलना है, 72 जो ये पी दिखा रहा है, तो अल्टीमेटली 72 में से 70 कट हो जाएगा। फिर दूसरा एक और है बिल्स पेबल, पी को पे करना है, किसको? एस एस को पे करना है, पी को पे करना है एस एस को, तो एस एस को मिलना है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो है ना, ये 30 कितना, ये 30 भी यहाँ पर भी 30 है, ये पी को पी से मिलना है, ये पी से मिलना है। यानी अल्टीमेटली आप ये देख सकते हो कि 70 जो है वो एसएस को देना है पी को, और 30 जो है वो पी को देना है एसएस को। अल्टीमेटली ये 70 और 30 म्यूचुअल होंगे एक दूसरे का, विद इन द ग्रुप ये कट जाएगा, यानी 70 भी कट जाएगा, 30 भी कट जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर, माइनस सेवेंटी माइनस थर्टी यहाँ पर भी हो जाएगा, और बिल्स पेबल में से भी माइनस सेवेंटी और माइनस थर्टी हो जाएगा। म्यूचुअल होइंग में सेवेंटी थर्टी सेवेंटी थर्टी दोनों जगह पे कट हो गया आपका, बात खत्म। तो ये तो फटाफट हो जाए, इसमें तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। चलो अब हम क्लोज कर सकते हैं। तो 72 में से 30 और इधर गया, यानी ये बचेगा सिर्फ 2। और यहाँ पर कैश बैलेंस कितना, 228 और 80 यानी 308 होगा। ये क्लोज हो जाएगा हमारा। इधर भी शेयर कैपिटल 600 का ही रहेगा, इसलिए हमेशा ध्यान में रखना शेयर कैपिटल जो आता है ना वो तो सिर्फ पेरेंट का ही आता है, बाकी लोग का तो हम काट देते हैं ना, म्यूचुअल में कट जाता है अपने आप ही, और बाकी एनसीआई में दिख जाता है। रिजर्व एंड सरप्लस 180 का आएगा। ये चाहो तो टोटल भी दिखा सकते हो, पर मैं अलग अलग ही दिखा रहा हूँ, आप चाहो तो टोटल भी दिखा सकते हो। 117 और 71, 188 होता है क्या, और इधर 238 माइनस 71 माइनस पॉइंट एट, 166.2, और ये आ जाएगा 195, 194, 193.8, ये आ जाएगा 470, 500, 700, 880 आ जाएगा ये, और यहाँ पर तो ये जीरो हो गया। अब हम देख लेते हैं टोटल करके कितना हो रहा है। 980 प्लस 338 प्लस 580 प्लस 2 प्लस 308, 2208 हो रहा है। मिलेगा ही 100%, सोचना ही नहीं आपको। अगर आप मेरे तरीके से किया ना 100% मिलेगा। 780 प्लस 188 प्लस 166.2 प्लस 193.8 प्लस 880, 2208, 100% बोला था ना मिलेगा ही। 2208 मिल गया, खत्म। डेट मीन्स फाइनली हमने क्वेश्चन खत्म किया, एंड आई थिंक हमने इस क्वेश्चन को खत्म करने में 1 घंटा 20 मिनट के आसपास ले लिया, 1 घंटा 15 मिनट ऐसा कुछ लिया। डेट इज 70 मिनट्स, 70 टू 75 मिनट्स हमने ले लिया इस क्वेश्चन को सॉल्व करने। तो क्या हुआ, इतना ही तो लिया। इसके बाद ये क्वेश्चन पूरा आई थिंक आपके ग्रिप में होना चाहिए। अब मैं क्या करूंगा, फटाफट मैं इस क्वेश्चन को रिवाइज करा दूंगा कि कैसे आपको exam में इस क्वेश्चन को करना है। फटाफट करेंगे हम रिवाइज।
जल्दी से जल्दी, हाँ टाइम नहीं लगाएंगे। अब यहाँ पर देखो बैलेंस शीट आपको दिख रहा है, यहाँ पर आप क्या करोगे, पूरा का पूरा बैलेंस शीट छाप लेना बुक्स में, यानी property plant and equipment, investment छोड़ देना, inventory, trade receivables, bills receivable, cash at bank, सब कुछ लिख देना, सारा ही लिख देना, ठीक है। इक्विटी एंड लाइबिलिटीज में सारा लिख देना, share capital, other equity, liability सब लिख देना। बस क्या छोड़ना मैं बता रहा हूं, इन्वेस्टमेंट छोड़ देना सारा का सारा, और सब्सिडरी का ये शेयर कैपिटल, ये अदर इक्विटी और दोनों सब्सिडरी का शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी छोड़ देना, यानी दोनों सब्सिडरी का शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी छोड़ देंगे और उधर इन्वेस्टमेंट छोड़ देंगे। ये चीज छोड़ने के अलावा बाकी सारा एज इट इज डाल देना बुक्स में। डाल दिया सारा बैलेंस शीट में। अब बैलेंस शीट मैच नहीं करेगा किसकी वजह से, ये शेयर कैपिटल, अदर इक्विटी और इन्वेस्टमेंट की वजह से। तीन चीज, शेयर कैपिटल, अदर इक्विटी और इन्वेस्टमेंट की वजह से मैच नहीं करेगा। अब इसका तुम बंटवारा करते हैं, तो इसका हम बंटवारा करने के लिए क्या करते थे, प्री पोस्ट करते थे। हमने वही प्री पोस्ट किया यहाँ पर। प्री पोस्ट में एस एस का हमने पहले देखा कि क्या रेशियो से, एस का क्या रेशियो से, ये पता किया। फिर हमने देखो प्री पोस्ट किया, हमने देखा प्री एक्विजिशन में क्या है, पोस्ट एक्विजिशन में क्या है, इसका हमने बंटवारा किया दोनों के केस में। वो बंटवारा करने के बाद हमने इकट्ठा में एक साथ लिख लिया, हमने बैलेंस शीट के नीचे इकट्ठा में एक साथ लिखा सी आर, एन सी आई और आर ई, ये लिख के फिर हमने ये सारे फिगर्स जो है ना 117, 238 और 35, ये सारे हमने बैलेंस शीट में एलोकेट किए। ये करने पर आपका बैलेंस शीट मैच हो रहा था 100%। ये बैलेंस शीट आपका मैच हो गया। इसके बाद हमने क्या किया, पॉइंट नंबर 4 में इन्वेंट्री का जो 2 का डिफरेंस था, 2 इन्वेंट्री से कम किया, 1.2 हमने रिटेन अर्निंग को कम किया, 0.8 हमने एनसीआई को कम किया, एडजस्ट कर दिया। फिर पॉइंट नंबर 5 में बोला गया कि एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर कर। तो शॉर्टकट में मैंने आपको बताया कि आप क्या करोगे, आपको एक्विजिशन डेट पे ही एनसीआई मेजर करते फेयर वैल्यू पे, बाद में नहीं एक्विजिशन डेट पे। तो हमने क्या किया, वहां पर ही पहले ही कर लिया। ये 174 है, ये प्रोपोर्शनेटली है, पर फेयर वैल्यू के हिसाब से 128 होना चाहिए। तो हमारा डिफरेंस आ रहा है 46 का, तो 46 से एनसीआई कम होगा। कब, एक्विजिशन डेट का ही हमने लिया। फिर दूसरी जगह पे भी आपका 105 का प्रोपोर्शनेट एनसीआई है, पर फेयर वैल्यू ऑफ एनसीआई 80 होना चाहिए, यानी 25 का डिफरेंस आ रहा है। तो ये जो 25 का डिफरेंस है ये आपका एनसीआई रिड्यूस होगा, और इधर 46 का रिड्यूस हो रहा था, है ना, ये दोनों रिड्यूस हुआ आपका। अल्टीमेटली 71 से एनसीआई गिरेगा और 71 से हम या तो गुडविल को गिराएंगे, 71 से एनसीआई गिरेगा, 71 से गुडविल गिरेगा, या 71 से एनसीआई गिरेगा और सीआर 71 से बढ़ जाएगा। अल्टीमेटली ये एडजस्ट करने पर ही आपका टोटली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, खत्म। तो आई होप आपको पूरा अच्छे से समझ में आया ये क्वेश्चन। आप अच्छी तरीके से इसे समझो, प्रैक्टिस करो। किसी पॉइंट में अगर आप अटक रहे हो तो वापस से उस जगह पे वीडियो को आप देखो। एंड इसके अलावा भी कोई भी पॉइंट में अगर आपका प्रॉब्लम है आप कमेंट करो, लेकिन हम कमेंट नीचे करोगे तो प्रॉब्लम क्या है, जैसे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करोगे, करो वहां पर भी करो, लेकिन साथ साथ मैं बता रहा हूँ मेरा मोबाइल नंबर दिया हुआ है ऊपर स्क्रीन में आपको दिख रहा है मोबाइल नंबर, वहाँ मोबाइल नंबर में व्हाट्सएप ही करो मुझे। रीज़न मैं बता रहा हूँ क्योंकि मैं अगर आपको समझाऊंगा तो लिख के टाइपिंग में तो समझा नहीं सकता, आपको भी समझ में नहीं आएगा, मैं समझा भी नहीं पाऊंगा, आपको समझ में भी नहीं आएगा। एंड हमें पता है कमेंट सेक्शन में यूट्यूब में ऑडियो फैसिलिटी नहीं है।
अगर आप मुझे व्हाट्सएप करोगे तो वैसा सिचुएशन में क्या होगा, मैं व्हाट्सएप में ऑडियो रिकॉर्डिंग के थ्रू आपका डाउट्स को मैं क्लियर कर दूंगा वहाँ पर। एंड सिर्फ व्हाट्सएप ही करना, मुझे कॉल मत करना प्लीज़, ठीक है। तो वहाँ से आप करोगे, मैं आपको सारा चीज़ क्लियर कर दूंगा। एंड साथ ही साथ मैं कोशिश करूंगा कि एक और वीडियो मैं अपलोड करूं जहां पर मैं 15 या 20 मिनट्स के अंदर सिर्फ इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के फोकस में रहूंगा कि कैसे हम exam में फटाफट इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ये क्वेश्चन तो हमने डिटेल में अभी डिस्कस किया, फटाफट अच्छी तरीके से अंडरस्टैंडिंग रखा। एंड वहां पर हम क्या करेंगे, शॉर्टकट टाइम में 15 टू 20 मिनट्स में कवर करेंगे। और एक लास्ट फाइनल बात, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है, पसंद आ रहा है तभी शायद आप एंड तक देखोगे, नहीं तो आप क्यों देखोगे अभी तक। अगर आपने इतनी देर तक देखा ही, आपको पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ नीचे आप क्या करो, एक तो शेयर करना, किसके साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, ताकि इससे क्या होगा, मेरा भी ग्रोथ होगा, मेरा ग्रोथ होगा। अगर ज़्यादा से ज़्यादा यूजर्स देखेंगे तो मैं भी मोटिवेटेड रहूँगा एंड मैं भी हार्ड वर्क करूँगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल आपको प्रोवाइड कर सकूँ, ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपको प्रोवाइड कर सकूँ। तो सबसे पहला रिक्वेस्ट तो मेरा ये है कि आप क्या करोगे, शेयर करोगे एंड सब्सक्राइब तो आपको करना ही है। उसके लिए तो मैं एक्सपेक्ट कर ही रहा हूँ कि आप सब्सक्राइब तो करोगे आप, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तभी तो रेगुलरली आपको अपडेट मिलते रहेगा। सब्सक्राइब आपको करना ही है, इसके लिए तो भूलना ही मत आप। शेयर भी करना है आपको एंड साथ में लाइक करना। चलो ठीक है, इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हमारा खत्म होता है एंड I hope कि आप लाइक भी करोगे, शेयर भी करोगे, सब्सक्राइब भी करोगे, ठीक है। चलो बाय बाय।